सो हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का। एंड uh, आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं एक नए सेशन के बारे में या नया टॉपिक जिसमें हमारा रहेगा agencies for in service and pre service teacher education and training. जैसे NCERT हो गया, DIET हो गया, साई हो गया, यानी SCERT हो गया। साई का SCERT का पहले नाम क्या हुआ करता था? स्टेट इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन, ठीक है। तो ये टॉपिक हमारा यहाँ पे कवर होने वाला है, problems concerning teacher education in India. तो ये मैंने अपलोड कर रखा है। बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूज़न है कि मैंने जो है वो एजुकेशन के पर्सपेक्टिव के अंदर या उसके हिसाब से जो है वो वहाँ पे प्रॉब्लम्स बताई हैं। तो थोड़ा मैनिपुलेट करो उनको, ठीक है, दिमाग लगाओ थोड़ा सा। जैसे अगर मैंने वहाँ पे अगर लिख भी रखा है कि सैलरी एंड अलाउंस कम है, ठीक है, प्राइमरी टीचर जो हमारे होते हैं पीआरटी, अगर उनकी सैलरी एंड अलाउंस कम है तो कहीं ना कहीं जो teachereducation है उसको अफेक्ट करेगा। वो कैसे अफेक्ट करेगा, देखो अगर आपकी सैलरी कम है, आपको पता है कि मेरे को इधर सैलरी कम मिलने वाली है, तो जो भी आपको ट्रेनिंग दी जाएगी या डिप्लोमा करोगे आप या बीएड करोगे, तो क्या आप उस प्रोफेशन के प्रति थोड़ा सही से करोगे? नहीं करोगे। आप तो उसको एज अ क्या लोगे, बाई चांस लोगे, ना कि बाई चॉइस। समझ आ रही ना आपको? तो कहीं ना कहीं टीचर जो है वो डिमोटिवेटेड रहेगा, ठीक है, और अपने प्रोफेशन के प्रति जो है वो उतना लॉयल या उतने सही से उसको जो है वो इंटरेस्टेड तरीके से या इंगेज नहीं रहेगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये भी एक क्या आ गया, प्रॉब्लम आ गई कि हमें सैलरी अगर बढ़ा देंगे तो मोटिवेशन आएगी, ठीक है, जो भी प्रोस्पेक्टिव टीचर है या पीपल टीचर है जो तैयारी कर रहा है, तो दिमाग लगाओ थोड़ा सा, मैनिपुलेट करो, ठीक है। प्रॉब्लम जो है वो आपको बतानी है संबंध में किसके, teachereducation इन इंडिया, ठीक है, तो उनको थोड़ा मैनिपुलेट करो। मैंने हर एक पॉइंट वहाँ पे लिख रखा है। उसके बाद N C E R T, sorry, N C T E and N O U S जो हमारे सिलेबस के अंदर है, ठीक है, current issue and shortcoming in teacher education, इसको मैं थ्री मार्क्स के लिए आपको करवा दूंगा। बाकी मैक्सिमम टॉपिक हो गया हमारे, और इसके बाद एक ही टॉपिक बचेगा हमारा, constructivist teacher education, reflective and e teacher education जो है, तो उसका भी आपको थ्री मार्क्स के लिए करना है। बाकी मैंने सारे टॉपिक्स अपलोड कर दिए हैं एकदम सिस्टमेटिक तरीके से, गारंटी दे रहा हूँ मैं, जो मेरे टॉपिक पढ़ के आ जाओ, ठीक है, और मैं बता दूंगा कि अगर कोई बच्चा फेल हुआ तो मेरे को पकड़ लेना आके, बस इतना मैं गारंटी ले लेता हूँ, ठीक है। तो अभी यहाँ पे हम बिना टाइम वेस्ट करते चलते हैं agencies ऑफ teachereducation या agencies for teacher education, ठीक है, In-Service या Pre-Service, ठीक है, जो ऑलरेडी सर्विस के अंदर है, ठीक है, या जो अभी सर्विस में नहीं है लेकिन अभी पूर्व जो है वो सर्विस यानी उसके लिए काम कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, प्रिपरेटरी फेज के अंदर है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा लिख देना, ठीक है, कि इंडिया के अंदर अगर हम बात करें तो बहुत डिफरेंट टाइप का एजुकेशन सिस्टम हमें देखने को मिलता है, ठीक है। जैसे स्कूल एजुकेशन हो गया, टेक्निकल एजुकेशन हो गया, teachereducation हो गया, मेडिकल एजुकेशन हो गया, लॉ एजुकेशन हो गया, मैनेजमेंट एजुकेशन, तो बहुत प्रकार के एजुकेशन जो है इंडिया के सिस्टम इंडिया के अंदर आपको देखने को मिलता है। बहुत सारी एजेंसीज, काउंसिल या रेगुलेटरी बॉडीज़ जो है वो काम करती हैं, ठीक है, इसको बेहतर बनाने के लिए, ठीक है, बहुत सारे रूल्स रेगुलेट यानी करने के लिए इसको रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाती हैं, ठीक है, एंड इनको गवर्न करती हैं, ठीक है, जो अलग अलग टाइप्स ऑफ एजुकेशन हमने देखा, ठीक है, और इन सब के जो काम होते हैं वो एक अम्ब्रेला जो हमारी बॉडी है, ठीक है, रेगुलेटरी बॉडी जिसको हम यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन कहते हैं, ठीक है, उनके अंदर ये सारी की सारी आती है हमारी।
उसके बाद कहते हैं कि regulatory statutory and governing education bodies अगर हम बात करें थोड़ा सा लिख देना, जैसे यूजीसी हो गया, ठीक है, डीईसी हो गया। तो यूजीसी आप सबको पता है, ठीक है, ये इसका काम जो है स्टेब्लिश हुआ था ये 1953 के अंदर, ठीक है, हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है। Ministry of human resource development जो है वो उसके अंडर आता है ये, एंड स्टैट्यूटरी ऑर्गेनाइजेशन जो है इसको बनाया गया था विद यूजीसी एक्ट 1956 के अंदर। अब इसका काम होता है फंडिंग देना, ठीक है, किसी इंस्टीट्यूट को रिकग्निशन देना, आपने देखा होगा, ठीक है, डिग्रीज टाइटल हो गए, मेंटेनिंग ओवरऑल स्टैंडर्ड जो है वो एजुकेशन के मेंटेन रखना, हायर एजुकेशन जो हमारा होता है, ठीक है, यूनिवर्सिटी एजुकेशन, तो वहाँ पे इसका भूमिका होता है, थोड़ा सा आप लिख सकते हो। फिर आ जाएगा डिस्टेंस एजुकेशन काउंसिल जो हमारा आ गया, ठीक है, जैसे इग्नो एक्ट के तहत इसको बनाया गया था, इसका काम funding, maintaining overall standard of open education, यानी डिस्टेंस जो ऑनलाइन एजुकेशन होती है उसके स्टैंडर्ड्स वगैरह मेंटेन रखना, ठीक है, उसके रिलेटेड रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाना, ये किसका काम होता है, डीईसी का। Then N C T E, N C T E very very important है, ठीक है, और ये 1993 में जो है आया था सबसे पहले, ठीक है, एक्ट, और 1995 सेवनटीन्थ अगस्त को, ये 17 अगस्त लिखा हुआ है, इसको जो है वो स्टैट्यूटरी का स्टेटस जो है वो मिल गया था। तो national council for teacher education, ठीक है, और ये टीचर एजुकेशन के रिलेटेड बहुत सारे जो पॉलिसीज रेगुलेशंस हैं वो लेके आता है। आपने देखा होगा कि अभी ऐसा हो गया कि जिस भी इंस्टीट्यूट को एन सी टी ई से अप्रूवल नहीं मिला है तो उसका जो बी एड होगा, ठीक है, वो उतना वैलिड नहीं रहेगा, तो आप सबको पता है। फिर जो प्राइवेटाइजेशन होती है यानी इंस्टीट्यूशन की, जो भी हमारे टीचर एजुकेशन के इंस्टीट्यूट हैं उनको रेगुलेट करता है ये कि कौन से इंस्टीट्यूट रेगुलेट प्राइवेट करने हैं नहीं करने हैं। देन आ जाएगा एन डब्ल्यू सी टी के national assessment and accreditation council, ठीक है, तो ये आप सबको पता है, ये ग्रेड देता है कि ए प्लस ग्रेड हो गया, ए ग्रेड हो गया, ए बी प्लस हो गया, बी ग्रेड। तो कहता है कि इंस्पेक्टिंग करता है, ठीक है, जांच पड़ताल करता है और ग्रेडिंग एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को ग्रेड वगैरह देता है, ठीक है। 1994 के अंदर इसको बनाया गया था यूजीसी के द्वारा। हेडक्वार्टर इसका कहाँ पे है, बेंगलोर। तो थोड़ा थोड़ा आप इनके बारे में लिखोगे। NCERT आ गया हमारा, ठीक है, 1961 के अंदर आई थिंक ये बना था, है ना। और national council of education research and training central level पे होता है। करिकुलम बनाना, ठीक है, बहुत सारे प्रोग्राम्स लेके आना, ठीक है, बुक्स पब्लिश करना, ये इसके काम होते हैं। मैंने यहाँ पे इसलिए नहीं लिखा क्योंकि हमारे सिलेबस के अंदर है, तो हम वहाँ पे इसको अच्छे से करेंगे। SCERT आ गया, डाइट आ गया, ठीक है, तो ये बहुत सारे हमारे आ जाते हैं। एन सी टी ई आ गया, U G C, N C E R T, तो करना होगा कर लेना, नहीं तो रहने देना। उसके बाद रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया आ गया, ठीक है, तो इसको सेटअप किया गया था as a registered society 1986 के अंदर, ठीक है। 1992 सितंबर जो आर सी आई है एक्ट है वो इंटैक्ट हुआ, ठीक है, और इसको स्टैट्यूटरी बॉडी का स्टेटस कब मिला, 22 जून 1993 को। एंड आर सी आई का काम क्या होता है, regulate and monitor service given to person with disability. जो भी हमारे विकलांग जो हमारे पर्सनस आते हैं, इंडिविजुअल व्यक्ति आते हैं, उनको सर्विस जो दी जाती है उनको रेगुलेट करना, मॉनिटर करना, उनके रिलेटेड पॉलिसीज वगैरह, इसका काम होता है रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया का। तो ये आप थोड़ा सा इसके बारे में ओवरव्यू दे दोगे, अगर देना होगा तो, नहीं देना है तो आपको डायरेक्टली क्वेश्चन आएगा कि NCERT के बारे में लिखो, ठीक है, या फिर डाइट के बारे में लिखो, SCERT के बारे में लिखो, ठीक है। तो अभी हम देखते हैं NCERT के बारे में, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन की बात करें तो NCERT जो है वो एक टॉप प्रीमियर ऑर्गेनाइजेशन है इंडिया के अंदर, ठीक है, जो कि सारे के सारे जो स्कूल एजुकेशन और रिसर्च इन एजुकेशन होती है उसके रिलेटेड जो भी मैटर्स होते हैं उनको ध्यान में रखता है या उनको कैरी आउट करता है, ठीक है। क्वालिटी सर्विस जो है यानी एजुकेशन जो है वो इंडियन स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करना, टीचर्स को इसका काम होता है, ठीक है। टेक्स्ट बुक पब्लिकेशन करना अप टू ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक आपने देखा होगा NCERT की बुक्स आती हैं, ठीक है, तो यही पब्लिश करता है। Then C B S E follow जो है वो NCERT करिकुलम फॉलो करता है और उसकी बुक्स फॉलो करता है, ये आपको पता है, ठीक है, central board of secondary education. उसके बाद देखो यहाँ पे हमारा आ जाएगा एस्टेब्लिश कब हुआ, ये मैंने अभी बताया 1961 के अंदर एस्टेब्लिश हुआ था, ठीक है, by government of India as autonomous organisation to advise M H R D को एडवाइज करता है ये, ministry of human resource development and department of education जो है उनको एडवाइज करता है ये, ठीक है, और स्टेट और यूटी लेवल पे भी इसका काम होता है। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है, ठीक है। एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या क्या होती हैं तो आप देख सकते हो कि बहुत सारे प्रोग्राम्स बनाना, ठीक है, उनको इंप्लीमेंट करना, पॉलिसीज़ बनाना, ठीक है, in the field of education for the improvement of education in India, यानी ओवरऑल एजुकेशन जो हमारी इंडिया के अंदर है उसकी इंप्रूवमेंट के लिए बहुत सारी पॉलिसीज़ बनाना, बहुत सारे जो प्रोग्राम्स है लेके आना, टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड करना, ठीक है, अकेडमिक सपोर्ट प्रोवाइड करना स्कूल जो अलग अलग हमारे इंडिया के अंदर है, और क्वालिटेटिव इंप्रूवमेंट भी करना स्कूल एजुकेशन में, क्वालिटी बढ़ाना, ठीक है। तो ये यहाँ पे इसके पर्पज़ आ जाएंगे। देन ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर की बात करें, इसका जो संगठन है, ठीक है, एक हमारी रहती है जनरल बॉडी, ठीक है, दूसरी रहती है एग्जीक्यूटिव काउंसिल रहती है हमारी, एग्जीक्यूटिव जिसको कहते हैं, जो इंप्लीमेंट करेगा आगे। तो कहते हैं कि यूनियन मिनिस्टर जो होते हैं हमारे एम एच आर डी के, वो प्रेसिडेंट होते हैं, जनरल बॉडी जो होती है हमारी NCERT की, मेन पॉइंट लिख दोगे आप, ठीक है। फिर मेंबर जो होते हैं जनरल बॉडी, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हमारे जो मिनिस्टर्स हैं वो आते हैं, जैसे एजुकेशन मिनिस्टर होंगे सारे स्टेट्स के, यूनियन टेरिटरीज के, ठीक है, चेयरपर्सन हो गया यूजीसी का, सेक्रेटरी हो गया to the government of India, ठीक है, चेयरमैन ऑफ सीबीएसई के जो हमारे हैं central board of secondary education के, वो भी इसके क्या होते हैं, मेंबर होते हैं। एमएचआरडी की बात करें, डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन जो हेड होते हैं वो भी इसके अंदर आते हैं हमारे। जो केंद्रीय विद्यालय हमारे होते हैं, ठीक है, संगठन, उसके जो कमिश्नर होते हैं वो भी इसके मेंबर होते हैं। Director of training planning commission जो होते हैं हमारे, वो भी सारे इसके मेंबर होते हैं, और भी बहुत सारे बहुत सारे इसके अंदर आते हैं हमारे। देन कहते हैं कि जो सेक्रेटरी होते हैं NCERT is the convener of general body of NCERT. जो सेक्रेटरी होता है ना NCERT का, ठीक है, वो क्या होता है, कन्वेनर होता है किसका, जनरल बॉडी जो हमारी NCERT की है, ठीक है। देन आ जाएगा एग्जीक्यूटिव काउंसिल। एग्जीक्यूटिव काउंसिल की बात करें तो ये मेन गवर्निंग बॉडी होती है, ठीक है। एग्जीक्यूटिव का काम क्या होता है, जो इंप्लीमेंट करता है कोई चीज़ को, है ना। यूनियन मिनिस्टर ऑफ एमएचआरडी जो है अगेन इसके प्रेसिडेंट रहेंगे, ठीक है, और सारे के सारे स्टेट के यूनियन मिनिस्टर जो है हमारे, ठीक है, इन द एमएचआरडी, वो सारे के सारे वाइस प्रेसिडेंट आ जाएंगे। Sorry, union minister of state in the MHRD में जो होंगे हमारे, वो इसके वाइस प्रेसिडेंट आ जाएंगे, ठीक है। एंड मेंबर क्या आ जाएंगे इसके एग्जीक्यूटिव कमेटी के, जैसे डायरेक्टर हो गया NCERT के, secretary to the government of India, ठीक है, एंड सेक्रेटरी ऑफ NCERT जो होंगे वो हमारे कन्वेनर होंगे किसके, एग्जीक्यूटिव कमेटी के, अगेन सेम। उसके बाद कहता है कि the following agencies assisted the executive committee in its work. तो कौन कौन सी कमेटीज जो हैं, सॉरी हाँ कमेटीज जो है वो इसको असिस्ट करती हैं, जो हमारी एग्जीक्यूटिव कमेटी है ना, ठीक है, तो इसको असिस्ट करती हैं बहुत सारी एजेंसीज, कौन कौन सी, जैसे फाइनेंस कमेटी हो गया, establishment committee, building and work committee हो गया, प्रोग्राम एडवाइजरी कमेटी हो गया, educational research and innovative committee हो गया, ये सारे के सारे advisory board of the C I E T यानी central institute of education technology, वो सारे के सारे इसको असिस्ट करते हैं किसको, एग्जीक्यूटिव कमेटी को काम करने में, ठीक है। Advisory board of Pandit Sundarlal Sharma central institute of vocational education हो गया। वोकेशनल एजुकेशन क्या होता है, पर्टिकुलर प्रोफेशन के लिए रेडी करना किसको, किसी भी को भी, है ना, उसको हम बोलते हैं वोकेशनल एजुकेशन। आपको पता है ना, जैसे अगर आपको ट्रेड में जाना तो आपको कॉमर्स की जो है वो प्रॉपर जो है वो एजुकेशन देना, तो हम क्या कर रहे हैं, पर्टिकुलर फील्ड के लिए किसी को रेडी कर रहे हैं, ठीक है, तो इसको बोलते हैं वोकेशनल एजुकेशन। मैनेजिंग कमेटी हो गया, जैसे आर आई जो हमारे होते हैं रीजनल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन, ठीक है, and advisory board of department of N I E यानी national institute of education. Function की बात करें, council are looked after by director and joint director, sorry director और जॉइंट डायरेक्टर एंड सेक्रेटरी जो है वो इसके फंक्शन जो भी होंगे काउंसिल के उनको देख रेख करेंगे, ठीक है। तीन डीन्स आते हैं हमारे इसमें, ठीक है, द डीन अकेडमी का आ जाएगा, ठीक है। अब इसका काम क्या होता है, coordinate the work of the department जो होते हैं हमारे national institute of education. Dean आ जाएगा रिसर्च, जो रिसर्च वगैरह कंडक्ट करेंगे, ठीक है, एंड देन आ जाएगा डीन ऑफ कोऑर्डिनेशन जो कि कोऑर्डिनेट करेगा चीज़ों को, ठीक है, सारी की सारी जो एक्टिविटीज़ है, सर्विसेज हैं या प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है या फिर रीजनल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन जो है, ठीक है, तो उनकी जो भी एक्टिविटीज़ होंगी उनको कोऑर्डिनेट करना, ये हमारे तीन जो है वो डीन डिपार्टमेंट आ जाते हैं। अब उसके बाद आता है प्रेजेंटली फाइव आर आई ई है हमारे, अगर ये करना होगा तो कर लेना, नहीं करना होगा तो रहने देना। वैसे सरल टॉपिक है, ठीक है, रीजनल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन, ठीक है, तो पाँच है हमारे, ठीक है, जो कि NCERT के अंदर आते हैं हमारे। तो आर आई का काम क्या होता है, तो आप देख लो यहाँ पे all are mostly teaching and research campus होते हैं हमारे, ठीक है, यहाँ पे रिसर्च वगैरह होती है, टीचिंग वगैरह होती है। आर आई जो है वो कंडक्ट करता है रेगुलर कोर्स फोर ईयर, जैसे integrated B S C B हो गया, B Ed two year B Ed conduct करता है, एम एड हो गया, रिसर्च इन एजुकेशन, ये इसका काम होता है करना, कंडक्ट करना, ठीक है। बहुत सारे प्रोग्राम जो है वो लेके आते हैं ये In-Service टीचर के लिए, ठीक है। And in every R I there is a multipurpose demonstration English medium school भी होता है वहाँ पे, जहाँ पे हम क्या करते हैं, टीचिंग प्रैक्टिस जो है वगैरह की जाती है, ठीक है। तो मैं इसको थोड़ा और जूम कर देता हूँ ताकि आपको क्लियरली ये दिख जाए। उसके बाद देखो यहाँ पे लिखा है, ये वही बता दिया यूज्ड फॉर टीचिंग, ये मैंने बता दिया आपको ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक वहाँ पे पढ़ाई भी होती है और साथ में टीचिंग प्रैक्टिस भी होती है। और बाकी school are also use to conduct various, कहाँ गया उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद कहाँ गया, नहीं लिखा मैंने। स्कूल आर मैंने लगता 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 भोपाल, हाँ, तो ये आगे school are also use to conduct various educational experiment and practical work करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। मतलब कहने का ये हुआ कि जो भी आर आई होंगे ना, वहाँ पे हर एक के अंदर स्कूल होगा, ठीक है, इंग्लिश मीडियम, वहाँ पे क्या होगा, रिसर्च वगैरह होगी, टीचिंग प्रैक्टिस होगी, क्योंकि जो भी हमारे अलग अलग teachereducation के प्रोग्राम बच्चे कर रहे होंगे उनको वहाँ पे टीचिंग प्रैक्टिस वगैरह कराई जाती है, ठीक है। उसके बाद Pandit Sundarlal Sharma central institute of vocational education, तो ये करना होगा, इसका भोपाल के अंदर है ये, ठीक है। अब ऑर्गेनाइजेशन की बात करें हम NCERT की, ठीक है, तो NCERT का जो हेड ऑफिस है, ठीक है, वो न्यू दिल्ली के अंदर है। अगर आपको करना होगा तो कर लेना ये।
उसके बाद इसका हेड कौन होता है? डायरेक्टर, जॉइंट डायरेक्टर, ठीक है, सेक्रेटरी एंड ऑल इंडिया के अंदर जो भी स्टेट्स आती हैं, यूटीज, उनको ये कवर करता है, ठीक है। आर आई आ गया हमारा रीजनल इंस्टीट्यूट ऑफ अजमेर, ठीक है, इसका हेड कौन होता है? प्रिंसिपल, याद रखना। हरियाणा हो गया, चंडीगढ़ हो गया, ठीक है, दिल्ली हो गया, पंजाब हो गया, हिमाचल प्रदेश, ठीक है, और यूपी हो गया, राजस्थान, जे एंड के, यूके, इनको कवर करता है हमारा आर आई ई अजमेर। भोपाल की बात करें, ठीक है, जो हमारा आर आई ई है भोपाल के अंदर छत्तीसगढ़ हो गया, ठीक है, दादरा नगर हवेली हो गया, दमन दीव हो गया, गुजरात हो गया, महाराष्ट्र, एमपी, गोवा, इनको कवर करता है। भुवनेश्वर आ गया, ठीक है, आंध्र प्रदेश हो गया, ठीक है, एंड अंडमान निकोबार हो गया, ठीक है, बिहार हो गया, झारखंड हो गया और उड़ीसा हो गया, वेस्ट बंगाल, इनको कवर करता है भुवनेश्वर। उसके बाद मैसूर की बात करें तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आरसीएम अप्रोच इन्होंने दी थी, ठीक है। आंध्र प्रदेश हो गया, ठीक है, कर्नाटका हो गया, केरला, लक्षद्वीप, पुडुचेरी, ठीक है, तमिलनाडु और शिलोंग हो गया, जिसमें अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, मिजोरम, यानी हमारी जो नॉर्थ ईस्ट स्टेटस हैं, सॉरी स्टेट्स हैं वो आती हैं, सिक्किम, त्रिपुरा। तो अगर आपको करना होगा तो ये कर लेना, वैसे रटने वाला है, ठीक है, कि कौन कौन सी जो हमारे आर आई हैं उनके अंदर कौन कौन सी स्टेट्स कवर होती हैं। उसके बाद कहते हैं कि ये जो सारे के सारे आर आई ई एस है ना, ठीक है, ये cater to the education needs problem, क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं उनको समझते हैं, ठीक है। देन ये बहुत सारी पॉलिसीज डिसीजन जो है वो लेते हैं, प्रोग्राम कंडक्ट करते हैं, ठीक है, जैसे pre service, in service education के रिलेटेड स्टेट और यूटी के अंदर जो भी इनकी गाइडेंस या उसके अंदर एरिया के अंदर आते हैं, ठीक है, तो उनके ऊपर ये बहुत सारे कार्य जो है वो करते हैं हमारे जुडिकेशन के अंदर जो भी इनके आते हैं। जैसे मैंने बताया अजमेर के अंदर ये सारी स्टेट्स आएंगी, ठीक है, तो वहाँ पे देखा जाता है कि जो हमारे In-Service टीचर हैं या Pre-Service टीचर हैं उनको क्या क्या दिक्कतें आ रही हैं वो सारी यहाँ पे देखी जाती हैं, ठीक है। और देन आ जाएगा ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं NCERT के, तो वही आ जाएगा इसमें ऑब्जेक्टिव बहुत सारे होते हैं कि अंडरटेक करना, एड करना, प्रमोट करना, रिसर्च कंडक्ट करना, जो भी एरियाज होते हैं रिलेटेड टू स्कूल एजुकेशन, ठीक है, प्रिपेयर करना, publish books, text books, supplementary material हो गया, जर्नल्स वगैरह, ठीक है, पब्लिश करना, तो ये इनके क्या आ जाएंगे, कुछ कार्य आ जाएंगे। देन ऑर्गेनाइज करना pre service and in service teaching program for teachers, ये वही आ गया जो आर आईज आते हैं, वहाँ पे हमने देखा कि बहुत सारे बी एड या एम एड के कोर्स ऑफर किए जा रहे थे। डेवलप करना and disseminate innovative education techniques and practices, ठीक है, नई नई तरीके ढूंढना पढ़ाने के, कैसे हम पढ़ा सकते हैं, नई नई टेक्निक्स लेके आना पढ़ाने की, ठीक है। Collaboration and work with other education agencies, universities, N G Os के साथ मिलकर काम करना, ठीक है, ताकि और ज़्यादा बेहतर बनाना एजुकेशन को। And act as a clearing house for ideas and information in matter related to school education. तो आपने देखा होगा NCERT जो है वो बहुत सारे डिसीजन लेता है, जैसे इस बार बहुत सारे चैप्टर्स डिलीट कर दिए उसने NCERT से। देन आ जाएगा act as a nodal agency for achieving the goal of universalisation of elementary education. आप सबको पता है कि राइट टू एजुकेशन एक्ट, ठीक है, 2009, कि सबको एजुकेशन मिलने का हक है, ठीक है, सिक्स से लेके फोर्टीन ईयर्स तक जिनकी एज है, तो उसको पूरा करना एम को इनका यहाँ पे मेन जो है वो टारगेट रहता है, गोल रहता है। कोलाब्रेशन विद इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के साथ भी मिलकर काम करना। Then role and function of NCERT की बात करें तो रिसर्च कंडक्ट करना वही आ गया, ठीक है, रिसर्च कंडक्ट करना, बहुत सारे सपोर्ट करना रिसर्च को, ठीक है, एंड ऑफर करना training in education research methodology के अंदर ट्रेनिंग भी प्रदान करना जो भी वहाँ पे काम करेगा। एन आई हो गया हमारे, आर आई हो गए, बहुत सारे research on program related to different aspects of school and teacher education के रिलेटेड जो भी हमारे प्रोग्राम्स होते हैं उनके ऊपर रिसर्च कंडक्ट करना, ये इनका काम आ जाता है regional institute of education and national institute of education. Support करना रिसर्च प्रोग्राम को, ठीक है, of other institutions by providing financial assistance and academic guidance, ठीक है, उनको गाइड करना, ठीक है, एंड फाइनेंशियल यानी पैसा प्रोवाइड करना, ये भी यहाँ पे इनका काम होता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो रिसर्च के प्रोग्राम है उनको बढ़ावा दिया जाए। प्रोवाइड करना असिस्टेंस टू रिसर्च स्कॉलर, जैसे पीएचडी वगैरह कर रहा है कोई, ठीक है, एंड uh, उनको जो है वो असिस्टेंस प्रोवाइड करना ताकि जो भी उनका थीसिस है, जहाँ उन्होंने जो कंटेंट डेवलप करा है, ठीक है, उसको वो पब्लिश कर सकें। देन आ जाएगा हमारा organise various courses for education research and project undertaker, ठीक है, प्रोजेक्ट अंडरटेकन हो गई, बहुत सारे प्रोजेक्ट जो है वो वहाँ पे कोर्सेज जो होंगे वो ऑर्गेनाइज करना, ठीक है, रिसर्च जो है एजुकेशन के रिलेटेड जो है वो भी हमारे उनके लिए कोर्सेज जो है वो कंडक्ट करना, ठीक है, या उनके लिए ऑर्गेनाइज करना। देन आ जाएगा conduct research and survey on the achievement and development in school and teacher education में क्या क्या डेवलपमेंट हुई है, ठीक है, कहाँ कहाँ कमी है उसके रिलेटेड भी रिसर्च कंडक्ट करना, ठीक है। जैसे achievement of students in various subject के अंदर रिटेंशन कितना है स्कूल के अंदर बच्चों का, ड्रॉप आउट कितने बच्चे जो है वो छोड़ रहे हैं पढ़ाई, क्यों छोड़ रहे हैं, ठीक है, तो उसके रिलेटेड भी रिसर्च जो है वो कंडक्ट करना। पैडागोगिकल इशू हो गया, जैसे बच्चों को पढ़ाया जा रहा है उनको अच्छे से एजुकेशन नहीं मिल रही है तो क्यों नहीं मिल रही है, ठीक है। Then collaboration with international agencies, ठीक है, इंटर कंट्री रिसर्च कंडक्ट करना, यानी आपस में दूसरे कंट्री के साथ मिलके। And comparative studies in school and teacher education में कंपैरेटिव स्टडी भी करना कि हम कैसे इसको बेहतर बना सकते हैं, दूसरे कंट्रीज़ की जो टीचर एजुकेशन है या दूसरी एजुकेशन है, ठीक है, उसको कंपेयर करना अपनी एजुकेशन के साथ एंड देन नए नए तरीके लेके आना। देन आ जाएगा डेवलपमेंट के रिलेटेड क्या क्या होता है, जैसे डेवलप करना, करिकुलम बनाना, ठीक है, उसको रिन्यू करना इनका काम होता है, इंस्ट्रक्शनल मटेरियल तैयार करना, टेक्स्ट बुक्स अपडेट करना, ठीक है, नए नए तरीके लेके आना, ठीक है, नए नए प्रैक्टिसेस एंड मेथोलॉजी लेके आना पढ़ाने की। देन आ जाएगा development work in women education के ऊपर ज़्यादा काम करना, फोकस करना, ठीक है। पॉपुलेशन एजुकेशन हो गया, एजुकेशन टेक्नोलॉजी हो गया, मॉरल एंड वैल्यू एजुकेशन हो गया, स्पेशल एजुकेशन जो होती है, जैसे कुछ बच्चे होते हैं हमारे जिनको जो है स्पेशल नीड्स होती हैं, ठीक है, क्लासरूम के अंदर, ठीक है, उसके रिलेटेड भी एजुकेशन लेके आना। And suggest education department to use new techniques, methods and technology in the field of school and teacher education. मतलब स्कूल और टीचर एजुकेशन के अंदर नए नए तरीके आपको यूज़ करने हैं, हर एक एजुकेशन इंस्टीट्यूट या डिपार्टमेंट को गाइड करना या सुजेस्ट उसको सुझाव देना कि आप नए नए तरीके अपनाओ पढ़ाने के, ठीक है। देन आ जाएगा ट्रेनिंग, ठीक है, तो बहुत सारे जो हमारे pre service and in service teachers होते हैं, ठीक है, उनके लिए प्रोग्राम लेके आना बहुत सारे अलग अलग लेवल पे, प्री प्राइमरी एलिमेंट्री हो गया, सेकेंडरी हो गया, वोकेशनल एजुकेशन, ठीक है, प्रोफेशनल जैसे कोई कर रहा है, एजुकेशनल टेक्नोलॉजी हो गया एंड स्पेशल एजुकेशन के ऊपर जो है बहुत सारी ट्रेनिंग प्रोग्राम लेके आना टीचर्स के लिए जो कि सर्विस के अंदर है या फिर जो अभी प्रिपेरेटरी स्टेज के अंदर है।
देन आ जाएगा हमारा यहाँ पे कि आर आई जो है, ठीक है, N C R T incorporated innovative features, ठीक है, तो इनकॉर्पोरेट करता है ये, ठीक है, नए नए फीचर्स, जैसे आर आई जो है वो रिसर्च कंडक्ट करता है, ठीक है, नए नए तरीके ढूंढ के लेके आता है। तो integration of content and methodology वही आ जाएगा, एकीकरण करना, ठीक है, कि हम जो है वो अच्छे से कैसे कंटेंट पढ़ाएंगे, नए नए तरीके। Long term internship in teacher education या टीचर ट्रेनिंग के दौरान लंबे लंबे जो है वो समय के लिए इंटर्नशिप प्रोग्राम लेके आना। Student participation in community work in their pre service program के दौरान, यानी बीएड के टाइम बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा इंकरेज करना कि आप जो है वो कम्युनिटी प्रोग्राम्स के अंदर या वर्क के अंदर जो है वो एक्टिवली पार्टिसिपेट करो। It also send staff to rural areas, जो हमारे ग्रामीण क्षेत्र होते हैं वहाँ पे स्टाफ को भेजता है, ठीक है, ताकि जो टीचर हैं वो एक्सपीरियंस करें, ठीक है, चीज़ों को। एंड uh, इससे क्या होता है कि जो एडुकेटर होते हैं वो समझ पाते हैं कि क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं एजुकेशन की ग्राउंड लेवल पे, ठीक है, यानी रूरल एरियाज़ के अंदर, और कैसे हम उसको बेहतर बना सकते हैं। आर आई जो है वो also conduct training of teacher educator and in service teachers, ये वही आ जाएगा, उनके लिए भी ये जो है वो आर आई जो है वो ट्रेनिंग कंडक्ट करते हैं। ट्रेन करते हैं teachers to be proficient in I C T, very very important, यानी इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के टूल्स जो भी हैं, जैसे कंप्यूटर हो गया, स्मार्ट बोर्ड हो गया, इंटरेक्टिव बोर्ड्स हो गए, उनका अच्छे से उपयोग कर पाएँ, उनके रिलेटेड भी टीचर्स को जो है वो ट्रेनिंग देना इनका काम होता है, ठीक है। तो उसके बाद देखो यहाँ पे एक्सटेंशन आ जाएगा, बहुत सारे जो एक्सटेंशन प्रोग्राम होते हैं वो लेके आना, ठीक है, थ्रू इट्स डिपार्टमेंट, जैसे आर आई हो गया, एन आई, तो ये जो है कंडक्ट करवाते हैं बहुत सारे extension programs. Work in close collaboration with various agencies and institutions in the state and also work extensively with extension service departments and centers in teacher training schools and colleges. तो बहुत सारे जो एजेंसीज हैं उनके साथ मिलके जो है वो काम करना, ठीक है। एंड uh, जो भी टीचर ट्रेनिंग स्कूल्स हैं वहाँ पे उनको अच्छे अच्छे जो एक्सटेंशन कोर्सेज हैं वो ऑफर करना, ताकि उनकी जो है वो कंटिन्यूस प्रोफेशनल डेवलपमेंट जो है वो हमारी हो, जो भी In-Service है या जो भी अभी प्रिपरेटरी स्टेज के अंदर चल रहे हैं। देन आ जाएगा provide assistance to various categories of personnel, बहुत सारे जो पर्सनस होते हैं उनको भी असिस्ट करते हैं, ठीक है, जैसे टीचर्स, ठीक है, टीचर एजुकेटर हो गए, यानी जो teachereducation प्रदान करते हैं, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेटर्स हो गए, ठीक है, क्वेश्चन पेपर सेटर्स हो गए, तो उनको भी असिस्ट करना, ठीक है। टेक्स्ट बुक राइटर जो होते हैं उनको असिस्ट करना कि आपको कैसे कैसे क्या करना है, ठीक है। कॉन्फ्रेंस जो है वो कंडक्ट करना, seminars, workshops are organised as regular basis as a part of extension services, ताकि उनकी जो कंटिन्यूस प्रोफेशनल डेवलपमेंट है वो होती रहे। तो बहुत सारे कॉन्फ्रेंसेस, सेमिनार, वर्कशॉप्स लेके आना, ये भी इनका काम होता है। देन आ जाएगा organise various education programs in rural areas या बैकवर्ड रीजन जो है वहाँ पे भी बहुत सारे एजुकेशन प्रोग्राम जो है वो ऑर्गेनाइज करना, ठीक है, वहाँ पे जो भी समस्याएं उनको एड्रेस करना, ठीक है, एंड देन इंप्रूवमेंट के लिए बहुत सारी सजेशंस या प्रोग्राम लेके आना। देन देखो यहाँ पे आ जाएगा हमारा पब्लिकेशन एंड डिसेमिनेशन, वही आ जाएगा कि बहुत सारी अलग अलग बुक्स पब्लिश करना, ठीक है, फर्स्ट क्लास से लेके ट्वेल्थ क्लास तक, इंग्लिश, हिंदी, उर्दू, उर्दू मीडियम के अंदर, ठीक है। टीचर गाइड्स हो गए, रिसर्च पेपर हो गए, जर्नल्स पब्लिश करना, ठीक है। और कहता है कि publish material for the use of teacher educator, teacher trainees and in service teacher के लिए भी मटीरियल जो है वो पब्लिश करना, या फिर जो teachereducation प्रदान कर रहे हैं, ठीक है।
और या फिर टीचर ट्रेनीज यानी पीपल टीचर जो भी आप बी ए जैसे बी एड कर रहे हो, ठीक है। देन आ जाएगा publish six educational journals in field like जैसे रिसर्च इन एजुकेशन अगर हो रही है तो उसके रिलेटेड जो भी जर्नल्स होंगे वो उनको पब्लिश करना, ठीक है। ट्रेंड क्या चल रहे हैं एजुकेशन में उसके रिलेटेड जर्नल पब्लिश करना, ठीक है। And publishing abstract of good educational research की जो भी होंगे एब्स्ट्रैक्ट उनको पब्लिश करना, ठीक है। देन आ जाएगा publish sorry publish in house journal called NCERT newsletter, very very important है कि जो NCERT न्यूज़ लेटर है उसको पब्लिश करना, ठीक है, इंग्लिश और हिंदी मीडियम के अंदर। एंड देन आ जाएगा पब्लिश करना teacher support material subject wise जो है वो वो भी पब्लिश करना, कौन सा टीचर सपोर्ट मटेरियल जो होता है जो टीचर को पढ़ाने के लिए रिक्वायर्ड होता है। देन बहुत सारे एक्सचेंज प्रोग्राम लेके आना, ठीक है, जैसे एजुकेशन प्रॉब्लम जो है उनको स्टडी करना, ठीक है, एंड ट्रेनिंग प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करना फिर accordingly. NCERT interact with international organisation जैसे यूनेस्को हो गया, यूएनआईसीईएफ हो गया, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम हो गया एंड द वर्ल्ड बैंक, इनके साथ मिलके जो है वो काम करना, ठीक है। And act as a secretariat of the NDG यानी national development group for education innovations के लिए। तो सेक्रेटरीट एक्ट करता है ये, मतलब हेड, जहाँ पे कि नई नई एजुकेशन के अंदर हम कैसे इनोवेशन, इनोवेशन क्या होता है, न्यू टेक्निक, न्यू आइडिया, है ना, नए नए तरीके कैसे लेके आ सकते हैं पढ़ाने के, तो वो सारे लेके आना। Then offer training facilities through attachment programme and workshops to education workers of other countries के जो भी पर्सन है उनको भी ट्रेनिंग वगैरह ऑफर करना, ठीक है, programs. Education material are exchange with other countries through it, तो बहुत सारे जो एजुकेशन मटीरियल है वो भी एक्सचेंज होता है यहाँ पे अदर कंट्रीज़ के साथ। देन ऑर्गेनाइज करना, ठीक है, faculty exchange programme on request and faculty member are departed, departed होगा ये, ठीक है, D A P A R T D, departed to participate in international conferences, seminar, workshops etcetera. तो बहुत सारे जो पर्सन होते हैं उनको भी भेजा जाता है, ठीक है, इंटरनेशनल लेवल पे, ठीक है, बहुत सारे प्रोग्राम्स के अंदर। Then other role and function क्या आ जाएंगे, ठीक है, प्रोफेशनल कोर्सेज जैसे बी एड करवाना, एम एड करवाना, फोर ईयर का integrated course for the professional growth of teacher, very very important, ठीक है, ताकि उसकी प्रोफेशनल ग्रोथ कंटिन्यूसली होती रहे, अप टू डेट जो है वो हमारा टीचर रहे, तो उसके लिए बहुत सारे प्रोग्राम लेके आना, तो ये भी इसका रोल एंड फंक्शन आ जाएगा। रिसर्च कंडक्ट करना, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। कहता है कि the department of education research and policy perspectives, जो हमारा डी ई आर पी पी होता है NCERT का, वो रिसेंटली जिसका नाम जो है वो renamed as division of educational research डाला गया है। तो बहुत सारी रिसर्च जो है वो कंडक्ट करी जाती है एजुकेशन एंड teachereducation के ऊपर। फिर बहुत सारे इंप्रूवमेंट्स, सजेशन जो है वो लेके आते हैं, नए नए तरीके लेके आते हैं पढ़ाने के, ठीक है। देन आ जाएगा डी ई आर, ठीक है, और work for the promotion of education research and research based policies to bring quality control in school education, ये वही आ गया। D R also act as education research and innovation committee यानी ERIC to promote education research को प्रमोट करना। तो ये इसके कुछ रोल आ जाएंगे। इसी के साथ हमारा हो जाता है ख़त्म NCERT, और इसके ज़्यादा आपको करने की ज़रूरत नहीं है कुछ भी। जो मैंने यहाँ पे चीज़ें बताई हैं सारी की सारी किसके पर्सपेक्टिव में थी हमारी, सारी की सारी टीचर एजुकेशन के। देन आ जाएगा हमारा नेक्स्ट पार्ट, ठीक है, जो कि हमारा है साई या फिर SCERT, ठीक है। तो SAI state institute of education आ जाएगा, ठीक है, और जिसका भी नाम चेंज करके डाल दिया वो है SCERT। तो आपको याद रखना है जैसे NCERT जो है वो सेंटर लेवल पे काम कर रहा था, अभी हमारा हर एक स्टेट लेवल पे या यूटी लेवल पे SCERT काम करेगा, ठीक है। फिर डाइट आ जाएगा, डाइट डिस्ट्रिक्ट लेवल पे काम करेगा, फंक्शन तो सेम ही रहेंगे, बस थोड़ा सा जो बर्डन होगा वो कम हो जाएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे SAI state institute of education, इसको अभी हम SCERT बोलते हैं, ठीक है, state council of education research and training, very very important. SCERT की बात करें तो कहते हैं कि वर्क करता है एजुकेशन डेवलपमेंट के लिए स्कूल एंड टीचर एजुकेशन में स्टेट के अंदर, and it initiate the state run project, carry on it and implement the project launch by centrally sponsored, यानी सेंटर के द्वारा जो भी प्रोजेक्ट दिए जाते हैं एजुकेशन के ऊपर उनको इंप्लीमेंट करना इसी का काम होता है, कहाँ पे, स्टेट के अंदर। Then SCERT जो है वर्क करता है with collaboration and coordination with NCTE, ठीक है, एंड NCERT के साथ मिलकर काम करता है, ठीक है, in the matters related to education development of school and teachers की डेवलपमेंट हो, ठीक है, स्कूल की डेवलपमेंट हो, जो भी एजुकेशन है हमारी स्कूल के अंदर, ठीक है। देन आएगा इनिशियली जो NCERT है, ठीक है, तो इसकी सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती थी, मतलब अकेला ये रिस्पॉन्सिबल होता था सारे काम के लिए, नए नए प्रोजेक्ट लेके आना, नए नए प्रोग्राम्स लेके आना, नए ट्रेनिंग रिसर्च प्रोग्राम या सुपरवाइज करना In-Service टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम को। अब इसके ऊपर बहुत ज़्यादा बर्डन हो गया, ठीक है, and lead to the establishment of SAI. तो बहुत सारे हमारे बाद में इन्होंने स्टेट इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन जो है वो बनाए। 1964 की बात करें तो many SAIs were established in different UTs and states के अंदर। 1967 की बात करें तो बहुत सारे साई जो थे वो अपग्रेडेड हो गए to SCERT, that is very important line. Then आ जाएगा यहाँ पे देखो थोड़ा सा इसको मैं और जूम कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे। कहता है कि एक्सेप्ट जे एंड के को छोड़ के, ठीक है, 1967 में बहुत सारे जो साई थे उनका नाम पड़ गया SCERT। Except J and K की बात करें तो जे एंड के में दो साइज हैं, ठीक है, one in Jammu region and one in Kashmir region, ठीक है। अब दोनों के दोनों रिस्पॉन्सिबल हैं किसके लिए, for impart training to in service school teachers, teacher educator and educational supervisor जो भी होते हैं उनको ट्रेनिंग देना। In-Service हो गए, स्कूल टीचर्स हो गए, टीचर एडुकेटर हो गए। साई जम्मू की बात करें 1975 के अंदर इसको बनाया गया था, ठीक है, और now SAI Jammu and Kashmir जो है वो मर्ज हो गया है और उसका बन चुका है क्या, SCERT, ठीक है। तो ये थोड़ा सा लिखोगे आप। देन एस्टेब्लिशमेंट की बात करें तो कहता है कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो हमारी 1986 के अंदर आई थी, ठीक है, उन्होंने रिकमेंड करा था the creation of SCERT in each state के अंदर कि आपको बनाना है हर स्टेट के अंदर किसको, SCERT को, to decentralise the function of quality education research and training. कहने का मतलब हो गया किसका फंक्शन यहाँ पे डिसेंट्रलाइज हो रहा है, NCERT का, कि NCERT के ऊपर बर्डन नहीं रखना चाहिए हमें ज़्यादा, हम थोड़ा काम इनको सौंपते हैं ताकि हमारी जो क्वालिटी एजुकेशन है, रिसर्च ट्रेनिंग जो है वो हम स्टेट लेवल पे खुद हैंडल करें।
देन आ जाएगा एम्फेसाइज करता है ये on the improvement of educational quality and suggested to adopt some programme. बहुत सारे प्रोग्राम जो है वो सुजेस्ट करता है हमें, ठीक है, एंड जो एजुकेशन क्वालिटी है उसको बढ़ावे, बढ़ाने में ये बढ़ावा देता है, ठीक है, एम्फेसाइज करता है उसको। इंप्रूवमेंट ऑफ करिकुलम, जैसे करिकुलम अपडेट करना, रिवाइज करना, डेवलप करना, टीचर इनरिचमेंट प्रोग्राम लेके आना, सीसी हो गया continuous and comprehensive evaluation, quality text book बनाना, ठीक है, improvisation, innovation and utilization of teaching aid, सही से नई नई टीचिंग एड तैयार करना, बनाना उनको और यूटिलाइज करना। SCERT की बात करें तो कहता है कि कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दी गई हैं, ठीक है, स्टेट लेवल पे on the behalf of NCERT। उसके बाद देखो यहाँ पे कहते हैं कि SCERT जो दिल्ली SCERT है, ठीक है, 1988 के अंदर बना, उड़ीसा की बात करें 1979, यूपी 1981, करना होगा तो कर लेना, नहीं करना होगा तो रहने दो। ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर की बात करें अगर हम, ठीक है, SCERT की, तो डायरेक्टर होता है इस पे हेड पे, ठीक है, फिर डिप्टी डायरेक्टर आते हैं हमारे, ठीक है, और फिर administration, then teachereducation, then academics, then science and math, तो ये इनके अंडर आते हैं। देन अगर हम बात करें डिप्टी डायरेक्टर और क्या आता है इसमें, असिस्टेंट डायरेक्टर आते हैं इसके नीचे, जैसे कॉलेज ब्रांच, एकेडमिक ब्रांच और स्कूल ब्रांच। तो आप ऐसे करके जो है वो इसका एक फ्लो चार्ट जो है वो बना के आ जाओगे। देन आप आ जाओगे अभी हमारा कि जो गवर्नर होता है स्टेट का वो एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होता है, ठीक है, कहने का मतलब क्या हो गया, एक्स ऑफिस चेयरमैन होता है या प्रेसिडेंट होता है किसका, कौंसिल का। और ministry of school and mass education वो क्या होता है, वाइस प्रेसिडेंट होता है इस काउंसिल का, किसका, SCERT का। देन आ जाएगा एग्जीक्यूटिव कमेटी, जैसे NCERT में होती थी यहाँ पे भी होगी, ठीक है, और ये मेन गवर्निंग बॉडी होती है SCERT की, वहाँ पे भी एग्जीक्यूटिव कमेटी जो था वो मेन गवर्निंग बॉडी थी S C R, NCERT की। तो इन द सिमिलर वे में यहाँ पे भी ये मेन गवर्निंग बॉडी है किसकी, SCERT की, ठीक है। एंड ये administer day to day affairs in the in accordance with the rules and regulation के हिसाब से जो भी डे टू डे एक्टिविटीज़ होंगी उनको मैनेज करना इसका काम होता है। देन स्कूल एजुकेशन सेक्रेटरी जो है वो क्या होते हैं, इसके चेयरपर्सन होते हैं किसके, एग्जीक्यूटिव कमेटी के। ऊपर मैंने एक चेयरमैन टर्म यूज़ करी क्या, प्रेसिडेंट होगा, ठीक है, वो प्रेसिडेंट बोला मैंने आपको। उसके बाद देखो यहाँ पे कहते हैं कि द प्रोग्राम एडवाइजरी कमेटी जो होती है उसका काम क्या होता है, ठीक है, तो फाइनलाइज करना all the activities relating to training हो गया, एक्सटेंशन हो गया, रिसर्च इंप्लीमेंट करना, ठीक है, स्कूल डेवलपमेंट के रिलेटेड प्रोग्राम, सर्व शिक्षा अभियान हो गया, ठीक है, तो ये सारे के सारे फाइनलाइज करना, ठीक है, एक्टिविटीज़ को देन इंप्लीमेंट करना। देन आ जाएगा director of SCERT is the chairman of committee, ठीक है, ये मैंने बता दिया आपको, चेयरमैन जो है वो डायरेक्टर होते हैं, ठीक है, SCERT के। Then director of SCERT hold the apex position the official working में अगर हम बात करें तो उसके जो हेड होंगे वो डायरेक्टर होंगे। नेक्स्ट इसके बाद आता है डिप्टी डायरेक्टर्स, ठीक है। देन आ जाएंगे हमारे इसके बाद असिस्टेंट डायरेक्टर, देन आ जाएंगे अकेडमिक ऑफिसर जो कि डे टू डे एक्टिविटी जो है वो करेंगे। देन विंग्स की बात करें साई के, तो ये आप लिख लोगे जे एंड के का है, ठीक है, बहुत सारे इसके विंग्स होते हैं, ठीक है, जिनका अलग अलग काम होता है, तो आप ऐसे करके इसका एक जो है वो फ्लो चार्ट बना दोगे।
जिसमें देखो साइंस विंग होता है, स्टैटिकल विंग होता है, ठीक है, लैंग्वेज विंग होता है, पब्लिकेशन विंग हो गया, मैथमेटिक्स विंग हो गया। तो आप समझ रहे हो ना, देखो स्टैटिकल विंग्स होगा तो डेटा कलेक्ट वगैरह करना, ठीक है, पब्लिश करना, पॉलिसी बनाने में हेल्प जो भी चाहिए डेटा वो कलेक्ट करना। लैंग्वेज विंग हो गया, लैंग्वेज को प्रमोट करने में हेल्प करेगा, पब्लिश करना बुक्स वगैरह, मैथमेटिक्स के ऊपर काम करना, एजुकेशन टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करना, नॉन फॉर्मल एजुकेशन विंग हो गया, ठीक है, सोशल साइंस विंग हो गया, establishment and accounting wing unit हो गया, work experience and vocational education unit हो गया, ठीक है। तो ये अलग अलग यूनिट है, सबने आपने सुना हुआ है, ठीक है। जैसे वोकेशनल हो गया मतलब जो स्पेशल प्रोग्राम के ऊपर ज़्यादा बढ़ावा देंगे, तो ऐसे करके लिखोगे आप इनके बारे में, ठीक है। अब जे एंड के की बात करें हम SCERT की, तो यहाँ पे डायरेक्टर आते हैं सबसे टॉप पे, ठीक है। फिर जॉइंट डायरेक्टर आते हैं, joint director centre move office आ गया, जॉइंट डायरेक्टर डिवीज़न जम्मू, यहाँ पे श्रीनगर। इसके अंदर टेन डाइट्स आती हैं, ठीक है, एंड यहाँ पे भी टेन डाइट्स आती हैं हमारी, ठीक है। और डिफरेंट विंग्स आते हैं नाइन, यहाँ पे भी नाइन डिफरेंट विंग्स आते हैं, ठीक है। और उसके नीचे जो है वो डाइट के नीचे ये हमारे प्रोग्राम आ जाते हैं, ठीक है। डी आर जी हो गया, Z R C, B R C, C R C, programme नहीं सॉरी डिपार्टमेंट, सेम तरीके से यहाँ पे भी आ जाएंगे। अब कहता है इनका मतलब क्या हो गया, देखो डिस्ट्रिक्ट जोनल हो गया, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट हो गया, जेड से जोनल हो गया, ठीक है, बी से ब्लॉक पे हो गया और सी पे क्लस्टर रिसोर्स सेंटर है, सेम तरीके से, ठीक है। देन आ गया यहाँ पे भी सेम तरीके से इनकी फुल फॉर्म होगी। डी आर जी से क्या हो गया, डिस्ट्रिक्ट रिसोर्स सेंटर हो गया, जेड आर सी क्या हो गया, जोनल रिसोर्स सेंटर हो गया, बी आर सी क्या हो गया, ब्लॉक रिसोर्स सेंटर हो गया, सी आर सी क्या हो गया, cluster resource centre. Then departmental wise function क्या होंगे SCERT के, जे एंड के की अगर हम बात करें तो जैसे हमने देखा department of curriculum development and studies, ठीक है, तो इसका क्या काम होगा कि करिकुलम आपको बनाना है, ठीक है, सिलेबस तैयार करना है, text book based on N C F यानी नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005, उसके हिसाब से आपको जो है वो बुक्स वगैरह बनानी है, करिकुलम बनाना है। एलिमेंट्री जो भी हमारे टीचर होंगे या प्री प्राइमरी सेकेंडरी, ठीक है, या सीनियर सेकेंडरी या टीचर ट्रेनिंग जो भी हैं उनके लिए भी करिकुलम डिज़ाइन करना, ठीक है, सब्जेक्ट मैटर तैयार करना एंड टीचर ट्रेनिंग जो है कंडक्ट करना प्री और In-Service के लिए जो भी टीचर लगे हुए हैं, फार्मुलेट करना एंड इम्प्लीमेंट करना, टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम बनाना, ठीक है, उनको फार्मुलेट एंड इम्प्लीमेंट करना। एक्शन रिसर्च के ऊपर जो प्रोजेक्ट होते हैं हमारे, ठीक है, एक्शन रिसर्च आपने सुना होगा, इमीडिएट प्रॉब्लम करने, सॉरी प्रॉब्लम करने के लिए नहीं, इमीडिएट प्रॉब्लम का सोल्यूशन पाने के लिए जो हम रिसर्च कंडक्ट करते हैं यानी शोध करते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, एक्शन रिसर्च, ठीक है। देन आ जाएगा department of inclusive education, support special needs and promote inclusivity, ठीक है। तो यहाँ पे जो स्पेशल एजुकेशन का डिपार्टमेंट है उसका काम क्या होता है कि आपको जो भी स्पेशल नीड्स हैं बच्चों की उनको अंडरस्टैंड करना, फिर उसी हिसाब से जो पॉलिसी बनाना ताकि हम इंक्लूसिविटी को प्रमोट कर सकें, समावेशी शिक्षा को। इंक्लूसिविटी होता है कि सभी को सेम रूफ के अंदर पढ़ा सकें, ठीक है, चाहे वो डिसेबल्ड पर्सन है चाहे वो नॉर्मल बच्चा है, ठीक है। देन आ जाएगा department of education in science and mathematics. तो ये मैथमेटिक्स एंड साइंस के रिलेटेड बात हो रही है, तो यहाँ पे भी वही होगा कि ऑर्गेनाइज करना ट्रेनिंग कोर्स, ओरिएंटेशन कोर्सेज वही होते थे जो भी हमारे नए नए टीचर्स आ रहे हैं, ठीक है, उनको ट्रेनिंग प्रदान करना।
साइंस के रिलेटेड सेमिनार्स, एग्जीबिशन, ड्रामास वगैरह ऑर्गेनाइज करना, ठीक है। टेक्निकल सपोर्ट जो है वो एजुकेशन डिपार्टमेंट को प्रोवाइड करना, ठीक है। To buy science material equipments वगैरह ताकि वो बाई कर सकें, अच्छे से खरीद सकें स्कूल के अंदर। Tools and innovative experimental materials in science and math for student, वो भी प्रदान करना। देन आ जाएगा अरेंज करना training programme for laboratory technician जो भी होंगे उनके लिए बहुत सारे प्रोग्राम लेके आना, जो भी हमारे लेबोरेटरी अटेंडेंट होते हैं। ऑर्गेनाइज करना workshop for development of tools in science math, तो उसके रिलेटेड भी वर्कशॉप जो है वो ऑर्गेनाइज करना। कंडक्ट करना research related to poor performance in sorry perform poor performance of students in science and math, बच्चों की जो है वो वीक जो है वो परफॉर्मेंस क्यों है साइंस और मैथ के अंदर, ठीक है, कैसे इसको बेहतर बना सकते हैं, उसके रिलेटेड भी जो है वो रिसर्च कंडक्ट करना, देन पॉलिसीज लेके आना। देन देखो यहाँ पे आ जाएगा department of education in S S T humanities commerce आ जाएगा। तो इसमें सेम तरीके से आ जाएगा कि एस एस टी ह्यूमैनिटीज़ और कॉमर्स के रिलेटेड ओरिएंटेशन कोर्स लेके आना। ओरिएंटेशन कोर्सेज होते हैं, आपने देखा होगा रिफ्रेशर ओरिएंटेशन बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे, ठीक है, सबको पता है। तो उनके रिलेटेड भी प्रोग्राम लेके आना ताकि उनकी जो प्रोफिशिएंसी है वो बढ़ जाए, ठीक है, सब्जेक्ट रिलेटेड। देन आ जाएगा हमारा इसके बाद डेवलप करना टीचर सपोर्ट मटीरियल जो भी चाहिए एस एस टी कॉमर्स के अंदर, ह्यूमैनिटीज़ के अंदर। डिज़ाइन करना, इक्विप करना, लेबोरेटरीज डेवलप करना, ठीक है। अवेयरनेस प्रोग्राम कंडक्ट करना, ठीक है। सोशियो कल्चर हेरिटेज के ऊपर जो है वो प्रेजर्वेशन करने के लिए ज़्यादा बढ़ावा देना, ठीक है। देन आ जाएगा research related to poor performance of student, ठीक है, कि बच्चों की परफॉर्मेंस पुअर क्यों है S S T humanities commerce के अंदर। देन आ जाएगा डेवलप कॉम्पिटेंट टीचर, यानी एकदम स्किलफुल टीचर तैयार करना, तो ये यहाँ पे इसके फंक्शंस आ जाएंगे। देन आ जाएगा department of education in language, तो लैंग्वेज को बढ़ावा देना है यहाँ पे, ठीक है, कि डिज़ाइन करना, स्टेब्लिश करना लैंग्वेज लेबोरेटरीज एंड लाइब्रेरीज बनाना, ठीक है, हर एक इंस्टीट्यूशन के अंदर। डेवलप करना, ठीक है, प्रिंट करना मटीरियल ऑन लेटेस्ट ट्रेंड के हिसाब से। Teaching and learning technique of language, कैसे लैंग्वेज हम बच्चों को सिखाएंगे, जिनका जैसे English as a second language पढ़ानी है, कैसे पढ़ाएंगे, नए नए मेथड्स लेके आना, ठीक है। ऑर्गेनाइज करना ट्रेनिंग ओरिएंटेशन कोर्सेज, वही आएगा लैंग्वेज के अंदर, ठीक है, जो भी हमारे जैसे टीचर ट्रेनिंग्स हैं या टीचर एडुकेटर हैं या फिर जो प्री सर्विस टीचर हैं, In-Service टीचर हैं, उनके लिए जो है वो ओरिएंटेशन कोर्सेज जो है वो लेके आना, ठीक है, ऑर्गेनाइज करना। उसके बाद आ जाएगा translation of books in different language में ट्रांसलेट करना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये किसका काम होता है, लैंग्वेज विंग का। देन कंडक्ट करना research studies related to problems of language and acquisition, यानी बच्चों को जो लैंग्वेज सीखने में दिक्कतें आ रही हैं, ठीक है, या फिर लैंग्वेज के रिलेटेड जो जो प्रॉब्लम्स हैं उसके ऊपर खोज करना, देन नई तरीके से लेके आना, नए नए तरीके लेके आना, मैथोलॉजीज, तो ये भी इसका काम होता है। लैंग्वेज मदर टंग हो गया, सेकेंड लैंग्वेज, इसके बारे में भी जो है बच्चों को कौन सी लैंग्वेज सिखानी है, ठीक है, जो हमारी इंस्ट्रक्शंस हम इंपार्ट करेंगे, कौन सी लैंग्वेज यूज़ करेंगे, ठीक है। देन आ जाएगा department of education communication technology and computer science का आ जाएगा, ठीक है। तो इसका वही आ जाएगा कि डिज़ाइन करना, स्टेब्लिश करना कंप्यूटर लैब, ठीक है, ऑर्गेनाइज करना ट्रेनिंग ओरिएंटेशन प्रोग्राम ताकि जो हमारे टीचर हैं वो अच्छे से आईसीटी टूल का यूज़ कर पाएँ। डिज़ाइन करना education programmes for electronic media का उपयोग कर पाएँ। एस्टेब्लिश करना film studio sorry studios at SCERT level पे फिल्म स्टूडियोज़ देखा होगा आपने, प्रोजेक्टर वगैरह लगे होते हैं।
प्रोड्यूस करना एंड टेलीकास्ट करना education programmes through S studio के थ्रू बहुत सारे जो एजुकेशन प्रोग्राम है उनको ब्रॉडकास्ट करना। देन आ जाएगा connect S C R T with national and international agencies through internet and website के थ्रू वहाँ पे कनेक्टेड रहना। आपने देखा होगा जब भी हम एस सी की साइट ओपन करते हैं वहाँ पे हमको NCERT का लिंक भी दिख जाता है, ठीक है। तो डेवलप करना A V material audio visual aid भी डेवलप करना, जैसे बहुत सारे एनिमेशन वीडियोस हो गया, ठीक है, सॉफ्ट कॉपीज होगी एंड प्रिंटेड के भी ना मटीरियल, दूसरा मटीरियल जो होता है ऑनलाइन, ठीक है, वो भी हमें डेवलप करना, तो ये काम हो जाएगा हमारा, ठीक है, इसका। देन आ जाएगा department of education planning monitoring and management, ठीक है। तो इसका काम क्या होगा कि पॉलिसी बनाना, ठीक है, स्टेट लेवल पे एजुकेशन के रिलेटेड, ठीक है, पॉलिसी मेकिंग एंड इंप्लीमेंट करना उनको, ठीक है, प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करना for senior level educational administrator के लिए, ठीक है, कौन कौन से इश्यूज होते हैं, जैसे कि एडमिनिस्ट्रेटर होता है इंस्टीट्यूट के, किसी भी इंस्टीट्यूशन के अंदर, उसको क्या क्या जो है इश्यूज आते हैं, ठीक है, क्या क्या उसके रिलेटेड रूल्स बनाए जाएंगे, ठीक है, उसके क्या फंक्शंस होंगे, ठीक है। एंड देन आ जाएगा conduct education research and evaluation on program implement जो हम कर रहे हैं क्या वो सही से हो रहे हैं, उनका जो ऑब्जेक्टिव है वो फुलफिल हो रहा है, उसको भी इवेल्युएट करना, ठीक है। देन इफेक्टिवनेस ऑफ स्कूल या स्कीम, जो भी हम स्कीम इंप्लीमेंट कर रहे हैं वो कितनी प्रभावी है, ठीक है, तो उसको इवेल्युएट करना भी इसका काम होता है। देन आ जाएगा डिपार्टमेंट, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, डिपार्टमेंट नहीं आएगा, इंप्रूव करना एफिशिएंसी ऑफ एजुकेशन इंस्टीट्यूशन की जो एफिशिएंसी है उसको बढ़ाना, ठीक है, एजुकेशन प्लान्स लेके आना, ठीक है, mobilisation and utilisation of resource जो भी हमें दिए गए हैं इंस्टीट्यूट के अंदर उनका प्रॉपर यूटिलाइज करना, ठीक है, conducting programme to ensure enrolment retention learning achievement, कहने का मतलब ये हो कि बच्चे जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा स्कूल के अंदर आने चाहिए, जो ड्रॉप आउट है वो नहीं होना चाहिए हाई, समझ आई। कंडक्ट करना ट्रेनिंग ऑफ एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेटर्स, यानी जो हेड ऑफ इंस्टीट्यूशंस होंगे उनके लिए भी बहुत सारे ट्रेनिंग प्रोग्राम कंडक्ट करना, ये हमारा काम होता है, ठीक है, department of education planning monitoring and management wing का। यहाँ तक समझ आ गई होगी आपको, ठीक है, बहुत लंबा है, क्या करें अब, करना तो पड़ेगा। देन आएगा department of teacher education, sorry teacher educator जो होते हैं, जो teachereducation प्रदान करते हैं, उनका जो डिपार्टमेंट होगा उनके क्या काम होंगे, तो ऑर्गेनाइज करना In-Service ट्रेनिंग, जो भी हमारे टीचर ऑलरेडी सर्विस में है उनके लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम लेके आना, orientation programme for teachers administrators teacher educator के लेके आना, प्लान करना, इंप्लीमेंट करना, मॉनिटर करना, इवेल्युएट करना all the teacher training programme, मतलब जो भी टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम लेके आए हैं उनको प्लान करना, इंप्लीमेंट यानी लागू करना, ठीक है, एग्जीक्यूट करना, देन मॉनिटर भी करना है उनको, सुपरवाइज भी करना है, और लास्ट में इवेल्युएट भी करना है कि जो हमने प्रोग्राम दिया टीचर को उसके अंदर कितनी स्किल्स डेवलप हुई, ठीक है, तो हमारा जो प्रोग्राम था उसकी जो एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस है उसको असेस करना। देन ऑर्गेनाइज करना pre service and inductive training programme. Inductive training programme क्या होता है, ये इंडक्शन ट्रेनिंग, जैसे कोई नया नया टीचर जॉब के अंदर अभी आया प्रोफेशन के अंदर, तो उसके रिलेटेड भी या उसके लिए भी बहुत सारे प्रोग्राम जो है वो ऑर्गेनाइज करना। देन की रिसोर्स पर्सन ट्रेनिंग देना, ठीक है, and introduction of latest education technology in teaching methodology, यानी जो नए नए टेक्नोलॉजिकल टूल्स आ रहे हैं जैसे प्रोजेक्टर हो गया, ठीक है, और बहुत सारे जो हमारे स्मार्ट बोर्ड हो गए, इंटरेक्टिव बोर्ड्स हो गए, उनका यूज़ करना भी सिखाना, ठीक है, उसका भी यूज़ करना कहाँ पे, टीचिंग मैथोलॉजीज़ के अंदर कि जब भी हम शिक्षण करेंगे। Coordination among DIETs and provide them technical support in teacher training में, यानी डाइट्स जो है उनके बीच में कोऑर्डिनेशन, क्योंकि हमने देखा डाइट सारे के सारे NCERT के अंडर आते हैं, ठीक है। देन आ जाएगा डेवलप ट्रेनिंग पैकेजेस, ठीक है, टीचिंग लर्निंग मटेरियल जो है उसको भी डेवलप करना। देन आ जाएगा हमारा, तो इनमें से देखो बहुत ज़्यादा पॉइंट लिख रखे हैं मैंने, आप पाँच पाँच पॉइंट कर लेना, ठीक है। Syllabus related to pre service teacher training के रिलेटेड सिलेबस डेवलप करना, ठीक है। डाइट जो है उनको स्ट्रेंथन करना, ठीक है, एंड uh, उनकी जो अकेडमिक कैपेसिटी है उसको बढ़ाना। Establish linkage with agencies working for education, जैसे बोस हो गया, ठीक है, board of secondary education, universities हो गया, सीटीई हो गया हमारे college for teacher education, IASE जो कि हमारे एडवांस स्टडीज इन, क्या होता है इसका, institute of advance studies in education जो हमारे होते हैं, एंड सीआरसी जो हमारे कंपोजिट रीजनल सेंटर होते हैं, ये स्पेशल एजुकेशन के रिलेटेड होते हैं। तो उनके बीच में भी कोऑर्डिनेशन या उनके साथ मिलके जो है वो काम करना, ठीक है। देन आ जाएगा हमारा कंडक्ट करना, monitor, evaluate research related to teacher education, ठीक है। टीचर एजुकेशन के रिलेटेड भी क्या करना, रिसर्च जो है उसको कंडक्ट करना, मॉनिटर करना, इवेल्युएट करना कि जो हमारा रिसर्च का रिजल्ट आया वो सही है कि गलत है, कितना इफेक्टिव हो सकता है ये। देन आ जाएगा एट्थ, कितने विंग हैं इसके, बहुत सारे हैं, थर्टीन विंग्स हैं टोटल, तो आपको लिखने पड़ेंगे, ठीक है। देन आ जाएगा department of education research survey and assessment, तो असेसमेंट वाला आ रहा है, सर्वे आ रहा है, तो आसान रहेगा हमारा ये भी, ठीक है। देखो यहाँ पे लीड लीड करना and coordinate all national and state level surveys on learning outcome पे, ठीक है, कि हमारा जो सीखने का परिणाम है, यानी जो हमारी बच्चों की अचीवमेंट्स हैं वो कैसी रही, ठीक है, तो उसके ऊपर क्या करना, नेशनल और स्टेट लेवल पे सर्वे कंडक्ट करना, ठीक है। Facilitate collaboration with local national and international institution के साथ मिलके जो है सहयोगी तरीके से काम करना। ऑर्गेनाइज करना seminar to discuss evolving issues related to school education के रिलेटेड जो भी इश्यूज आ रहे हैं, ठीक है, तो उसके ऊपर सेमिनार कंडक्ट करना ताकि हम वहाँ पे बैठ के डिस्कस कर सकें। देन आ जाएगा department of population education, girl education, early childhood care education, जिसको हम ई सी सी ई कहते हैं, ठीक है। तो इनका काम क्या होता है कि अवेयरनेस प्रोग्राम लेके आना, ठीक है, जैसे गर्ल्स के रिलेटेड हो गया कि क्यों जरूरी है एजुकेशन देना, अचीविंग गोल ऑफ यू ई यानी यूनिवर्सल एलिमेंट्री एजुकेशन, तो उसका जो गोल है उसको अचीव करना। Then syllabus and guideline for child play centre जो हमारे होते हैं, ठीक है, आंगनबाड़ी सेंटर्स हो गए, तो उनके लिए भी सिलेबस और गाइडलाइन जो है वो जारी करना। अटेंशन टूवर्ड्स डिसएडवांटेज सेक्शन हो गया, वुमेन एजुकेशन हो गया यानी गर्ल एजुकेशन, तो उस पर भी ज़्यादा जो है वो फोकस करना। Then develop pre school curriculum जो है वो डेवलप करना। देन आ जाएगा department of art education and vocational education, तो वोकेशनल मैंने अभी बताया, बहुत बार बता दिया कि किसी पर्टिकुलर प्रोफेशन या किसी पर्टिकुलर फील्ड के लिए जो एजुकेशन दी जाती है। तो करिकुलम फॉर वोकेशनल कोर्स जैसे आर्ट हो गया। Then implement socially useful productive work at elementary level, very very important है, मतलब वहाँ पे जो चीज़ प्रिवेल कर रही है ना, जैसे आर्ट एंड क्राफ्ट अगर किसी एरिया में फेमस है तो उसको करिकुलम के अंदर ऐड कर दो ताकि हम बच्चों को वहाँ पे सिखा सकें और आने वाले टाइम में बच्चे वो हैं उसमें प्रोफिशिएंसी हासिल कर लें, यानी जो भी हमारे बच्चे एजुकेशन ले रहे हैं तो ताकि वो उस काम में आगे जाके कर सकें, ठीक है। तो हम उनको वोकेशनल जो है एजुकेशन दे रहे हैं यहाँ पे। डेवलप करना support material module of vocational education के रिलेटेड बड़े कंटेंट डेवलप करना। Develop and design vocational education labs and work centre जो है वो, ताकि बच्चे वहाँ पे प्रैक्टिस कर सकें, ठीक है। जैसे अगर आर्ट एंड क्राफ्ट है तो बच्चे वहाँ पे प्रैक्टिस जो है वो कर सकें। ऐसे हमारे पास लैब्स वगैरह भी डेवलप करनी है आपको वोकेशनल एजुकेशन के रिलेटेड। ऑर्गेनाइज करना एग्जीबिशन प्रोग्राम हो गए एंड कंडक्ट करना research in vocational education programmes में, तो ये इसका काम होता है। तो आप समझ आ रही होगी आप, आपको कि जैसे वोकेशनल एजुकेशन आर्ट एजुकेशन है तो इसी के रिलेटेड काम करेंगे ना, ये कोई आउट ऑफ थोड़ी ना करेगा, ये सोशल साइंस पे काम थोड़ी ना करेगा, ठीक है। देन डिपार्टमेंट ऑफ हेप आ गया, ठीक है, health and physical education, guidance and counselling. तो इनका काम क्या होता है कि करिकुलम बनाना, ठीक है, इंस्ट्रक्शनल मटेरियल तैयार करना हेप का और गाइडेंस एंड काउंसलिंग का, यानी हेल्थ एंड फिजिकल एजुकेशन का। कंडक्ट करना awareness programme health and physical education के रिलेटेड हो गया, इनकी इंपॉर्टेंस क्या है वो बताना, ठीक है। Guideline and counselling, sorry guidance and counselling का जो मटेरियल है वो भी डेवलप करना, ठीक है। क्या क्या इश्यूज जो है वो बच्चा फेस करता है, जैसे स्ट्रेस मैनेजमेंट कैसे करना है, टाइम मैनेज कैसे करना है, ठीक है, डिप्रेशन में है अगर बच्चा, ठीक है, या उसको कोई चिंता है, एस्टेब्लिश करना guide and sorry guidance and counselling centres in all school के अंदर, ताकि अगर कोई बच्चा है उसको परेशानी है, कोई भी स्ट्रेस से वो जूझ रहा है, तो हम उसको गाइडेंस एंड काउंसलिंग दे सकें। Provide training to guidance and counselling in charges, मतलब जो इंचार्ज टीचर होंगे गाइडेंस एंड काउंसलिंग के, उनको भी ट्रेनिंग देना उसमें, ठीक है, ताकि वो बच्चों को प्रॉपर गाइड कर सकें। देन आ जाएगा department of inclusive and special education, ठीक है। तो इंक्लूसिव क्या होगा, समावेशी शिक्षा, और स्पेशल एजुकेशन वही आ गया, विशेष शिक्षा, जैसे कुछ बच्चे होते हैं जिनको स्पेशल नीड्स होती हैं, ठीक है, उनके लिए भी जो है वो काम करना ताकि हम समावेशी शिक्षा को बढ़ावा दे सकें, कि सब बच्चों को एक क्लासरूम के अंदर पढ़ा सकें। कहता है कि टू प्लान करना, इंप्लीमेंट करना, मॉनिटर करना, इवेल्युएट करना, plan and programme regarding inclusive education and special education, तो उसके रिलेटेड प्रोग्राम बनाना, ठीक है। नीड क्या है, ठीक है, इंक्लूसिव एजुकेशन की एंड स्पेशल एजुकेशन की, ठीक है। देखो कि करंट ट्रेंड क्या चल रहे हैं, ठीक है, हम क्यों नहीं पढ़ा पा रहे हैं, अगर कोई बच्चा स्पेशली एबल्ड है तो उसको क्यों नहीं पढ़ा रहे हैं हम एक क्लासरूम के अंदर सबके साथ, क्या दिक्कतें आ रही हैं, कैसे पढ़ा सकते हैं। एडवाइस करना to policy maker of issues and needs of, वही आ गया special education and inclusive education. उसके बाद provide teachers who can manage the problem या फिर बिहेवियर ऑफ चिल्ड्रन, ठीक है, तो उनको टीचर्स को भी जो है वो ऐसे टीचर्स देना, ठीक है, इंस्टीट्यूशंस को, जो कि बच्चों के अंदर जो बिहेवियरल प्रॉब्लम्स हैं या फिर अगर उनको कोई दिक्कत आ रही है उसको वो मैनेज कर सकें। रिसर्च करना, डेवलप करना project in areas of special needs and inclusive education के ऊपर बहुत सारी रिसर्च कंडक्ट करना, नए नए प्रोजेक्ट लेके आना, तो ये किसका काम हो गया हमारा, department of inclusive and special education. तो बहुत यहाँ पे आसान लिखा हुआ मैंने वैसे, ठीक है, उतना टफ नहीं है। देन हमारा लास्ट आ जाएगा, कोई बात नहीं, पसीने मेरे भी छूट गए, आपके भी छूट गए होंगे। देखो यहाँ पे लाइब्रेरी एंड डॉक्यूमेंटेशन सेल है, तो इसका काम क्या होगा, लाइब्रेरी के रिलेटेड होगा, ठीक है, डॉक्यूमेंट्स वगैरह करना, डॉक्यूमेंटेशन जो भी रिकॉर्ड होंगे।
Establish resource library at S C R T and DIET level पे लाइब्रेरीज बनाना, ठीक है। कलेक्ट करना, डिस्प्ले करना, डिसेमिनेट यानी कम्युनिकेट करना day to day education information material जो भी है उसको कम्युनिकेट करना, ठीक है, कलेक्ट करना, देन डिस्प्ले करना, कंडक्ट करना research for improvement of libraries school के अंदर जो है उनको कैसे हम बेहतर बना सकते हैं, ठीक है, उसके ऊपर भी रिसर्च करना। Re comment on non textual material, reference books होगी हमारी for S C R T, DIET and school libraries के लिए, ठीक है। तो ये आ जाएगा हमारा एस सी आर टी के बारे में, ठीक है। और देन असिस्टेंट डायरेक्टर, ये क्या कर दिया मैंने, आगे पीछे पेज हो गया ना, ऑब्जेक्टिव्स हो गया, रोल एंड फंक्शन हो गए। अब सुनो, जो मैंने ऊपर बताया ना बस वही कर लो आप, ठीक है। वैसे मैंने यहाँ पे लिख रखा है और ज़्यादा कि इसके उद्देश्य क्या रहेंगे, ठीक है। जैसे देखो एस सी आर टी क्या क्या गवर्न करता है, ट्रेनिंग कॉलेज इसको गवर्न करता है, ठीक है। और कॉलेज जो होते हैं टीचर एजुकेशन के उनको भी ये गवर्न करता है, ठीक है, मॉनिटर करता है। आई ई एस सी हो गए जैसे institute of advance studies in education, DIETs वगैरह होगी एंड सर्टिफाइड टीचर स्कूल जो हो गए, तो उनको सबको ये क्या करता है, गवर्न करता है एट स्टेट लेवल पे। तो आप ये लिखना चाहो तो लिख सकते हो। उद्देश्य देखो, आपको उद्देश्य तो वही लिखने हैं ना कि एलिमेंट्री एजुकेशन के एरियाज़ के ऊपर काम करना इसका काम होता है, उद्देश्य होता है, ठीक है। टीचर एजुकेशन के प्रोग्राम, तो ये लिखने होंगे तो लिख सकते हो आप, ठीक है। ऑर्गेनाइज करना pre service training for prospective teacher जो होंगे हमारे प्यूपिल टीचर, जैसे आप बीएड कर रहे हो उनके लिए प्रोग्राम लेके आना, ट्रेनिंग। देन ऑर्गेनाइज करना capacity building programme for in service teacher, conferencing हो गया जैसे मीटिंग हो गया, सेमिनार जो भी वो ऑर्गेनाइज करना उनके लिए, ताकि उनकी भी कंटिन्यूस प्रोफेशनल डेवलपमेंट जो है वो होती रहे। Then to organise induction level training, induction level training वही आ गया जो ऊपर पढ़ा वही लिखा हुआ है यहाँ पे। जो नए नए टीचर रिक्रूट हुए ना अभी, ठीक है, तो उनको भी ट्रेनिंग देनी होती है क्योंकि वो नए होते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल उनको ट्रेन करके भेजो ताकि वो अपना जो भी रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं सब पता हो उनको और वो अच्छे से अपना जो काम है इफेक्टिवली जो है वो वर्क अपना करें। Then to restructure syllabus and curriculum, ये वही आ गया एलिमेंट्री एजुकेशन का और टीचर एजुकेशन का। देन टू अंडरटेक, प्रमोट करना, एड करना, coordinate research and innovation activities, ये भी इसका उद्देश्य है कि बढ़ावा देना, ठीक है, रिसर्च को और नई नई इनोवेशन एक्टिविटीज़ जो है वो लेके आना एजुकेशन के अंदर। टीचर एजुकेशन हो सकता है हमारा, ठीक है, स्कूल एजुकेशन हो सकता है। To generate new ideas, innovation, improved practices in education, ये वही आ गया। Then to produce high quality teaching learning material बनाना टीचर के लिए, ट्रेनीज के लिए, या फिर T R A I N W S, ठीक है। एंड देन सुपरवाइजर जो भी होंगे उनके लिए भी जो है वो टीचिंग लर्निंग मटेरियल जो है वो बनाना हाई क्वालिटी का, ये इसके उद्देश्य रहते हैं, ठीक है। Academic and professional support provide करना, ठीक है, गाइडेंस देना एजेंसीज को, इंस्टीट्यूशन जो भी काम कर रहे हैं एजुकेशन के अंदर, फील्ड के अंदर, ठीक है। और अडल्ट एजुकेशन हो गया जैसे community education. Then to collaborate, collaborate with other agencies, जैसे मैंने बताया दूसरी एजेंसीज के साथ मिलके भी काम करता है, डाइट्स वगैरह हो गया, ठीक है, S C N C R T हो गया। देन उसके बाद to implement the project relating to school and tech teacher education launched by N C R T, N C T E और M H R D and department of education के द्वारा जो भी हमारे प्रोजेक्ट जो है लेके आए जाते हैं या प्रोग्राम लेके आए जाते हैं ठीक है, तो उनको क्या करना, इंप्लीमेंट करना, लागू करना किसका काम होता है। तो ये इसके कुछ उद्देश्य आ जाएंगे, ठीक है। रोल एंड फंक्शन आप वही लिखोगे जो ऊपर पढ़ा हमने, ठीक है, उसमें आप अच्छे से कर सकते हो, ठीक है। तो कहता है कि it act as an agent of change in school education, जैसे formal, non formal education and teacher education, ठीक है, उसमें हम कैसे बेहतर बना सकते हैं, रिसर्च करते हैं, देखा ना आपने सबने, ठीक है। तो to control and supervise the working of elementary teacher education institution, जो भी हमारे यहाँ एलिमेंट्री टीचर एजुकेशन जो इंस्टीट्यूट हैं उनको सुपरवाइज करना, कंट्रोल करना, ठीक है। ट्रेनिंग स्कूल जो भी है हमारे, ठीक है, एलिमेंट्री ट्रेनिंग स्कूल जो है हमारे, and to coordinate the work of teacher education जो है उसका जो भी काम है उसको कोऑर्डिनेट करना, ऑर्गेनाइज करना in service training for different categories of teacher, conduct inspection भी कंडक्ट करना, जांच भी करना, ठीक है। एंड ऑर्गेनाइज करना कोर्स या programme for professional development of teacher, ये अगेन रिपीट हो गया, ठीक है। टीचर एडुकेटर के लिए प्रोग्राम लेके आना, ये इसके फंक्शन आ जाएंगे। वही ऊपर करिकुलम बनाना, ठीक है, इंस्ट्रक्शनल मटेरियल बनाना, टेक्स्ट बुक छापना, and for the education institution या teacher of pre school and elementary school जो है उनके लिए भी मटेरियल तैयार करना, तो ये इसके काम आ जाएंगे। टू प्रोवाइड एक्सटेंशन सर्विस हमने ऊपर देखा था, ठीक है। ऑर्गेनाइज करना एंड इंप्लीमेंट करना special education project sponsored by UNICEF, UNESCO, NCERT या NCTE के द्वारा जो भी प्रोजेक्ट लेके आए जाते हैं उनको क्या करना, इंप्लीमेंट करना, ठीक है, ताकि हमारी जो एजुकेशन है उसमें क्वालिटी क्वालिटेटिव इंप्रूवमेंट देखने को मिले। To prescribe curriculum and text book for school and teacher education, ये वही आ गया, ठीक है। और to produce instructional material for schools and teacher educators, तो रिपीट हो गया ये सारे के सारे, लेकिन अगर आप ये करना चाहते हो तो ये कर सकते हो, अगर आप अलग अलग विंग्स के हिसाब से करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। स्टडीज़ कंडक्ट करना यानी research investigation on the various problem of education में जो जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं, ठीक है। देन नए नए तरीके ढूंढ के लाना कि हम कैसे इनको सोल्यूशन जो है वो फाइंड आउट कर सकते हैं, इंप्रूवमेंट कैसे लेके आ सकते हैं। कहता है कि to evaluate the adult and non formal educational programme, जो भी हम लेके आ रहे हैं ना अडल्ट के रिलेटेड, एजुकेशन के रिलेटेड या नॉन फॉर्मल जो एजुकेशन प्रोग्राम लेके आ रहे हैं उनको इवेल्युएट करना कि वो कितने इफेक्टिव हैं, ठीक है। देन कंडक्ट करना terminal examination of class like जैसे थर्ड हो गया, फिफ्थ हो गया, तो ये भी इनका काम होता है, ठीक है। देन आ जाएगा हमारा provide resource support in terms of development of curriculum, text book, training, तो ये वही हो गया। Then preparation of perspective plans and annual work plan क्या रहेंगे, इस साल क्या काम होंगे, वो सारे आपको यहाँ पे बनाए जाते हैं इनके द्वारा, ठीक है। Introduction of distance education programme introduce करना, ठीक है। And monitoring of schools, training schools, CRC जो हमारे कंपोजिट रीजनल सेंटर होते हैं उनको भी मॉनिटर करना, ठीक है। रिन्यूअल करना, रिवीजन करना टीचर एजुकेशन करिकुलम को, डिजास्टर मैनेजमेंट हो गया, प्रिपेयर्डनेस प्रोग्राम स्कूल के अंदर लेके आना, ठीक है, उसके बारे में टीचरों को बताना, ठीक है, टीचरों को ट्रेनिंग देना। Conducting NRTS examination in school, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, नेशनल रूरल टैलेंट स्कॉलरशिप, जिसमें आपको टू फिफ्टी रुपीज़ पर मंथ मिलेंगे दो साल के लिए, जो भी बच्चा इसको पास करेगा एन आर टी एस टेस्ट को, ठीक है।
तो वो भी कंडक्ट करना इनका काम होता है। देन और क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, implementation of special education programme वही आ जाएगा। State open school under N I O S के तहत, national institute of open schooling के तहत स्टेट ओपन स्कूल जो है यहाँ, ताकि बच्चे जो है वो डिस्टेंस लर्निंग कर सकें, उनके लिए भी स्कूल खोलना। Collaboration with N G Os working for education, जो N G Os non governmental organisation जो काम कर रही हैं एजुकेशन के लिए, उनके साथ मिल के काम करना। अदर फंक्शन में वही आ जाएगा, क्रिएटिव प्रोग्राम लेके आना, ठीक है, जैसे exhibition, drama, quiz competition, painting competition, ये सारे के सारे ऑर्गेनाइज करना, ठीक है, पब्लिश करना, ठीक है, and disseminate education literatures, result of research हो गया, न्यू एजुकेशन इनोवेशन जो जो आ रही हैं वो भी इंफॉर्मेशन जो है यानी कम्युनिकेट करना डिपार्टमेंट तक, publish education journals, reports publish करना, ठीक है, एंड सर्वे जो भी होंगे टाइम टू टाइम उनकी जो रिपोर्ट्स होंगी उनको पब्लिश करना जो एजुकेशन फील्ड के अंदर हो रही है हमारी। देन ऑर्गेनाइज इनोवेटिव प्रोग्राम जो है उनको ऑर्गेनाइज करना ताकि हमारे जो नए नए ट्रेंड चल रहे हैं टीचर एजुकेशन के अंदर वो क्या है, ठीक है, और नई नई जो मैथोलॉजीज आ रही हैं वो बताना और उनको इम्प्लीमेंट करना। कंडक्ट करना academic research in all field of school education teachers, very very important. तो ये इसके क्या आ जाएंगे हमारे कुछ फंक्शंस एंड वो। अब बचा लास्ट डाइट, छोटा सा बचा है, ठीक है, वीडियो बहुत लंबा हो गया, कोई बात नहीं, अब कंटेंट ही इतना लंबा था क्या करेंगे हम, क्योंकि ये क्वेश्चन ट्वेल्व में आएगा ही आएगा। अब देखो यहाँ पे डाइट आ गया, ठीक है, डाइट का क्या होता है, district institute of education and training, सबको पता है जी, पता है। तो ये देखो ये ग्राउंड लेवल इंस्टीट्यूट होता है ताकि हेल्प करता है to prepare teacher for elementary education, very very important, ठीक है। सबसे ज़्यादा इनका जो रोल होता है, ठीक है, तो वो किस पे होता है, एलिमेंट्री जो हमारे टीचर्स होते हैं, ठीक है। It organise training and orientation programme related to elementary education, यानी जो हमारी एलिमेंट्री एजुकेशन के टीचर होंगे उनके लिए ट्रेनिंग कंडक्ट करना, ओरिएंटेशन प्रोग्राम्स लेके आना, ये इसका मेन काम होता है, ठीक है। And it is also sorry it also trains it is also trains it also trains the S M C members हो गए, जैसे पेरेंट विलेज वर्कर्स हो गए रिलेटिंग टू वेरियस प्रोजेक्ट के रिलेटेड जो भी हमारे काम होंगे, ठीक है। तो इसको बोलते हैं स्कूल मैनेजमेंट कमेटी, ठीक है, उसके जो मेंबर्स होंगे उनको भी ट्रेनिंग देना। Then N P E and programme of action कब आया था, 1992 में, और एन पी ई जो है 1986 में। तो recommend and support the establishment of DIETs to develop quality competent teacher. इन्होंने बोला कि हम जो है वो ग्रास रूट लेवल पे क्या बनाएंगे, डाइट्स बनाएंगे, ठीक है, ताकि जो हमारी क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है, ठीक है, और हम टीचर जो है वो एकदम स्किलफुल तैयार कर सकें, ठीक है, ग्रास रूट लेवल पे। डाइट जो है वो perform their activities in collaboration with state level agencies, जैसे एस सी ई आर टी हो गया, ठीक है, कॉलेज ऑफ एजुकेशन हो गया, यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट हो गया एजुकेशन के, तो उनके साथ मिलकर काम करता है ये, ठीक है। Then DIETs are particularly meant for bringing about quality control in elementary level. ये वही आ गया कि यहाँ पे मैंने जैसे बताया इनका फोकस क्या होता है मेन, कि हमें क्वालिटी इंप्रूवमेंट लेके आनी है कहाँ पे, एलिमेंट्री एजुकेशन लेवल पे या एलिमेंट्री लेवल पे जो एजुकेशन होती है। तो अगर एलिमेंट्री लेवल पे एजुकेशन पे हमें क्वालिटी इंप्रूवमेंट करनी है तो हमें एलिमेंट्री जो भी टीचर्स होंगे हमारे ई टी, उनको स्किलफुल बनाना पड़ेगा, कॉम्पिटेंट, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे स्ट्रक्चर ऑफ डाइट की बात करें तो DIET जम्मू जो है वो स्टेब्लिश हुआ था 1988 के अंदर, ठीक है। एंड uh, बहुत सारे डाइट जो है वो थ्रू आउट द कंट्री जो है वो स्टेब्लिश हुए थे ताकि जो हमारी एजुकेशन है उसमें हम क्वालिटेटिव इंप्रूवमेंट कर सकें, ठीक है। And all are progeny of new policy of education 1986 में जो हमारी नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन आई थी, ठीक है, उसकी देन है ये क्या डाइट की स्टेब्लिशमेंट। SCERT पढ़ा था हमने, ठीक है। SCERT के नीचे हमारे डाइट आता है, डाइट का हेड प्रिंसिपल होता है, ठीक है। फिर विंग्स आते हैं हमारे, और विंग्स आप सारे के सारे ये लिख दोगे, ठीक है, अब बताने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए, सीधा चलते हैं नीचे, ठीक है। तो इसका एक फ्लो चार्ट बना देना, इनको आप फुल फॉर्म में लिखना, ठीक है। जैसे डिस्ट्रिक्ट रिसोर्स यूनिट हो गया, एजुकेशन टेक्नोलॉजी को मैं नीचे बता दूंगा आपको सबको इनके नेम। अब देखो यहाँ पे डाइट, डाइट की बात करें तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो है वो आपको इनरोल करने हैं, ठीक है, और रिटेंशन जो है मेंटेन रखना है ताकि बच्चे जो है ड्रॉप आउट ना करें, ठीक है। और आपको इंश्योर करना है high percentage of male and female literacy, समझ आई, साक्षरता जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा आपको मेंटेन रखनी है। देन आ जाएगा एम्स एंड ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं डाइट के, ठीक है। तो वही बताया मैंने कि क्वालिटी इंप्रूवमेंट लेके आना, ठीक है, और टीचर एजुकेशन प्रोग्राम जो भी होंगे हमारे फॉर एलिमेंट्री टीचर्स के लिए उनके अंदर और ज़्यादा बढ़ावा, ठीक है, लेके आना या अच्छे अच्छे प्रोग्राम लेके आना ताकि हम एकदम कॉम्पिटेंट टीचर जो है वो डेवलप कर सकें। तो कहता है कि quality control in learning material for primary education, introduction of new teaching innovation, नए नए पढ़ाने के तरीके लेके आना, ठीक है। ट्रेनिंग जो है In-Service टीचर की कंडक्ट करना, ठीक है, and experimental cum practical based studies जो है वो कैरी आउट करना, ठीक है, एक्सपेरिमेंट करके प्रैक्टिकल करके, एंड ट्रेन करना teacher for non formal and adult education के लिए, असिस्ट करना district authorities to accomplish universalisation of elementary education, ठीक है। जैसे NCERT का भी यही होता था, फिर NCERT ओवरऑल करेगा ना सेंटर में, ठीक है, और SCERT स्टेट में आ जाएगा। फिर डिस्ट्रिक्ट पे जो है ये काम कौन करता है, यूईई को अकम्प्लिश करने का डाइट्स। कंडक्ट करना classes of regular teacher education programme जो होते हैं हमारे, ठीक है, जैसे डीएलएड हो गया, डिप्लोमा इन एजुकेशन अगर कोई कर रहा है तो उनकी क्लासेस कंडक्ट करना। Work for implementing RTE 2009, very very important है, जो राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 है ना, उसको इम्प्लीमेंट करने में ये काम करता है। प्रोवाइड करना सपोर्ट टू बीआरसी जो हमारे होते हैं, सीआरसी हो गए, ठीक है, and for elementary schools and UEE वही हो गया हमारा। देन उसके बाद देखो यहाँ पे फंक्शन क्या है डाइट के, तो क्वालिटी बढ़ानी है हमको Pre-Service Teacher Education की, ठीक है, एंड एलिमेंट्री स्कूल जो टीचर्स होंगे हमारे वो अच्छे से ताकि काम कर सकें, हम कॉम्पिटेंट टीचर बना सकें उनको। सपोर्ट करना एजुकेशन अथॉरिटीज़ इन प्लानिंग, ठीक है, एंड कोऑर्डिनेशन में। डेवलप करना लो प्राइस टीचिंग टूल, ठीक है, और ऑडियो टेप्स हो गया, वाल चार्ट्स हो गए, वो डेवलप करना। Assist to develop locally relevant curriculum for elementary schools, non formal education and adult education के लिए, मतलब लोकल रेलिवेंट के हिसाब से, जैसे जो लोकल में चीज़ें चल रही हैं उसके हिसाब से करिकुलम डेवलप करना। ट्रेन करना हेड मास्टर्स हो गए, प्रिंसिपल ऑफ स्कूल हो गए, ठीक है, In-Service टीचर जो है हमारे, ठीक है, छुट्टियों में उनको ट्रेनिंग देना। एंड डेवलप करना करिकुलम एंड अकेडमिक मटेरियल जैसे चाइल्ड फ्रेंडली बुक्स बनाना। देन इवेल्युएटिंग करना student, teacher, programme and institutions को भी इवेल्युएट करना, ठीक है। टेक्नोलॉजी का यूज़ करना एजुकेशन के अंदर, ऑर्गेनाइज करना training and orientation programme for elementary school teacher, very very important. और जो हेड मास्टर होंगे हमारे एलिमेंट्री स्कूल्स के, समझ आई।
उसके बाद देखो यहाँ पे आएगा इंस्ट्रक्टर और supervisor of non formal and adult education के जो है उनको भी ट्रेनिंग देना। मेंबर जो होंगे स्कूल मैनेजमेंट कमेटी के यानी एसएमसी के, उनको भी ट्रेनिंग देना। और action research and experiments conduct करना, ये भी इनका काम होता है। अब देखो यहाँ पे आ जाएगा विंग्स ऑफ डाइट। तो डाइट के विंग्स की बात करें तो आई एफ आई सी आता है हमारा, in service programme, field interaction, innovation and coordination. तो इसका काम क्या होता है कि आइडेंटिफाई करना training needs of elementary teachers कि क्या क्या ज़रूरत है, ठीक है, एंड प्रिपेयर प्लान अकॉर्डिंगली, फिर उसी हिसाब से जो आप प्लानिंग करना एंड ट्रेनिंग कंडक्ट करवाना। प्रिपेयर करना एनुअल कैलेंडर, ठीक है, पूरे साल क्या प्रोग्राम होने वाले हैं, ठीक है, डाइट के अंदर। ओरिएंटेशन प्रोग्राम फॉर टीचर्स होगा, ठीक है, तो जो हमारे प्राइमरी टीचर्स होंगे उनके लिए या एलिमेंट्री टीचर्स होंगे जो उनके लिए ओरिएंटेशन प्रोग्राम लेके आना। इवेल्युएट करना and monitor quality of training programme, जो भी हम ट्रेनिंग प्रोग्राम लेके आ रहे हैं उसकी जो क्वालिटी है उसको इवेल्युएट करना, पता करना कि क्या सही में ये स्किलफुल टीचर डेवलप करेगी कि नहीं करेगी, या कितनी इफेक्टिव है हमारी जो प्रोग्राम लेके आए हम। देन आएगा also conduct training programme for S S A यानी सर्व शिक्षा अभियान, ठीक है, रमसा हो गया, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, ठीक है, तो उसके रिलेटेड भी जो प्रोग्राम है वो कंडक्ट करना, ट्रेनिंग प्रोग्राम जो है, जैसे सब्जेक्ट स्पेसिफिक ट्रेनिंग हो गया, पर्टिकुलर सब्जेक्ट की ट्रेनिंग देना, ठीक है, हेड ऑफ इंस्टीट्यूट जो होंगे उनको ट्रेनिंग देना, जेड वगैरह हो गए, ठीक है। देन उसके बाद आ जाएगा पी एस टी यानी pre service teacher education wing होता है हमारा, जो कि क्या करता है, ऑर्गेनाइज करता है regular full time one year diploma in elementary education course. Demonstrate करना मॉडल लेसन प्लान, ठीक है, किसके, D E E D student, वही आ गया diploma in elementary education. Organise करना pre service course for elementary school teachers के लिए, ठीक है। तो ये किसका काम होता है, Pre-Service Teacher Education का। तो प्री सर्विस ही है, मतलब अभी तक सर्विस में नहीं आया, ठीक है। एंड देन आ जाएगा डी आर यू यानी डिस्ट्रिक्ट रिसोर्स यूनिट। तो इसका काम क्या होता है कि असिस्ट करता है ये planning, coordination and organisation of programmes in S S A and RMSA. तो इसके रिलेटेड जो भी प्रोग्राम आते हैं राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान के रिलेटेड या सर्व शिक्षा के अभियान के रिलेटेड जो भी प्रोग्राम है उनको प्लान करना, कोऑर्डिनेट करना, ऑर्गेनाइज करना, इसका काम रहता है। इवेल्युएट करना और मॉनिटर करना जो भी हम प्रोग्राम लेके आ रहे हैं उनकी एफिशिएंसी कि क्या वो इफेक्टिव है कि नहीं है। मॉनिटर करना the school under S S A and RMSA के अंदर जो भी स्कूल्स बने हैं उनको मॉनिटर करना भी हमारा किसका काम होता है, डी आर यू का, जो कि एक विंग है किसका, हमारा डाइट का। एजुकेशन टेक्नोलॉजी सेम आ जाएगा कि आपको टीचिंग लर्निंग मटेरियल तैयार करना है, ठीक है, प्री और In-Service टीचर के लिए। प्रोवाइड करनी है training to teachers for using technology in teaching learning या टीचिंग ट्रेनिंग प्रोसेस में, ताकि वो यूज़ कर पाएँ। तो जब वो टीचर यूज़ कर पाएंगे ट्रेनिंग में तो तभी वो आगे जाके क्लासरूम में अंदर यूज़ कर पाएंगे। उसके बाद देखो और ऑर्गेनाइजेशन ऑफ साइंस एग्जीबिशन हो गया, fair, art exhibition, training on ICT देना, ठीक है, ये काम होता है इनका। डेवलप करना low cost effective teaching aid, ठीक है, relevant to elementary education and elementary teacher education, जैसे चार्ट्स हो गया, diagram, model, slides, audio visual aids develop करना, ये भी ईटी विंग का काम होता है, ठीक है।
उसके बाद देखो सी एम डी आ जाएगा, curriculum material development and evaluation, very very important है, ठीक है। तो इनका मेन टास्क याद रखना, एट्थ क्लास के एग्जाम कंडक्ट करना, ठीक है, एग्जीक्यूशन एंड मॉनिटरिंग करना एम डी एम का, ठीक है, यानी material development and management, develop करना इवैल्यूएशन टूल्स, ठीक है, नए नए पेपर जो है वो कैसे लेने हैं बच्चों के, ठीक है, और इवैल्यूएशन क्या होता है, मूल्यांकन करना ना, ठीक है, असेसमेंट कैसे करना है हमें बच्चों की जो भी अचीवमेंट है, डेवलप करना curriculum and material for elementary level के लिए। देन आ जाएगा वर्क एक्सपीरियंस विंग हमारा डब्ल्यू ई। तो इसका काम होता है आइडेंटिफाई करना locally work experiences and their inclusion in the curriculum, यानी एलिमेंट्री एजुकेशन का जो करिकुलम होगा ना वहाँ पे एड अप करना। जैसे करिकुलम फॉर एग्जांपल हमारे एरिया के अंदर चल रहे आर्ट एंड क्राफ्ट के ऊपर बहुत ज़्यादा यहाँ पे काम होता है, ठीक है, तो हम उसको जो है टॉपिक को ऐड कर देंगे कहाँ पे, अपने करिकुलम के अंदर, ताकि बच्चे भी वो चीज़ें जो है वो स्कूल के अंदर सीख पाएँ और आने वाले टाइम में उनको अपने अंदर वो सारी स्किल्स हासिल कर लें, फिर उनको वो अच्छे से काम उसमें कर पाएँ। तो ये आ जाएगा वर्क एक्सपीरियंस का काम। देन आ जाएगा साफ सफाई रखना डाइट कम्प्लेक्स की, ये भी इसका काम होता है वर्क एक्सपीरियंस का। देन आ जाएगा पी ई, ठीक है, प्लानिंग एंड मैनेजमेंट, ठीक है, पी ई होगा कि पी एम होगा, ये पी एंड एम होगा ना, पी एंड एम होगा, हाँ, प्लानिंग एंड मैनेजमेंट होगा, पी ई नहीं होगा ये। तो प्लानिंग एंड मैनेजमेंट की बात करें तो ये काम क्या होता है इसका, प्लानिंग करना, ठीक है, जो भी प्रोग्राम ऑर्गेनाइज होंगे ना एक साल के अंदर उसकी प्लानिंग करना पूरी कि हम क्या क्या प्लान प्रोग्राम करने वाले हैं इस बार कंडक्ट, ठीक है। टेक्निकल असिस्टेंस प्रोवाइड करना इन द एरियाज लाइक जैसे स्कूल की मैपिंग हो गया, प्लानिंग फॉर इंस्टीट्यूशंस अगर कोई बनाना चाह रहे हैं हम, देन प्रोवाइड करना training to the head of institution in planning and management in the maintenance of record and accounts, कि जो भी हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन होंगे उनको ट्रेनिंग देना ताकि वो अच्छे से प्लान कर पाएँ, मैनेज कर पाएँ जो भी हमारे रिकॉर्ड एंड अकाउंट्स होंगे किसी एक इंस्टीट्यूशन के अंदर यानी स्कूल के अंदर कैसे मेंटेन करना है। तो ये आ जाएंगे हमारे किसके, प्लानिंग एंड मैनेजमेंट के फंक्शन। तो इसके साथ हमारा हो जाता है डाइट खत्म। अब देखो डाइट का रोल क्या है टीचर एजुकेशन में, ठीक है, तो ये वही आ गया कि ट्रेनिंग देना, तो वही बड़ा मैंने अभी बताया मैंने आपको, ठीक है। लोकल इशूज़ क्या है उनको एड्रेस करना, ठीक है। एंड, uh, उसके बाद देखो प्री सर्विस एजुकेशन वही आ जाएगा। रिसर्च एंड इनोवेशन कंडक्ट करते हैं, यस करते हैं। कम्युनिटी का इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा से ज़्यादा जो लोकल कम्युनिटीज़ हैं उनके साथ मिलके काम करो। एंड रिसोर्स सेंटर होता है, जैसे मैंने बताया बहुत सारी मेथोडोलॉजीज, पेडागोगिकल टूल्स, एड्स बनाते थे, ठीक है, एजुकेशन मटेरियल डेवलप करते थे। प्रोफेशनल डेवलपमेंट के लिए प्रोग्राम्स लेके आते थे, जैसे हमने देखा कि वर्कशॉप, सेमिनार्स, ठीक है, और रिफ्रेशर कोर्सेज भी लेके आते थे In-Service टीचर के लिए। मॉनिटरिंग एंड इवैल्यूएशन कैसे करनी है हमें, ठीक है, उसके लिए भी नए नए टूल्स लेके आना, ठीक है। एंड बहुत सारे जो भी प्रोग्राम होते थे हमारे पॉलिसीज़, उनको इवेल्युएट करना कि ये प्रोग्राम जो है वो कितना इफेक्टिव है, ठीक है, रहेगा। उसके बाद देखो यहाँ पे सपोर्ट टू स्कूल, तो एडमिनिस्ट्रेटिव सपोर्ट प्रोवाइड करना, ठीक है, और एजुकेशन क्वालिटी बढ़ाना। ट्रेनिंग टू एलिमेंट्री टीचर, ये भैया आ जाएगा, ठीक है। इसके साथ ही हमारा ये हो जाता है ख़त्म। कोई बात नहीं, वीडियो लंबा हो गया लेकिन कंटेंट आपको मिल गया एकदम सिस्टमेटिक। अब आपको इसको प्रिसाइज करना है खुद, तो मैं बता देता हूँ, ठीक है, कि ये विंग्स वगैरह जो मैंने बताए हुए हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये आपको मिस नहीं करने। और जो मैंने SCERT का बताया थोड़ा लंबा हो गया वो, तो आप ऐसे करना, ये जो रोल एंड फंक्शन है इनको रहने देना। ये अगर आपको रोल एंड फंक्शन आएंगे तो आप विंग्स के हिसाब से लिख के आ जाओगे, जो मैंने आपको थर्टीन विंग्स बताए ना यहाँ पे, ठीक है, इस हिसाब से आप जो है वो लिख के आ जाओगे। तो इनके जो काम होंगे वही मैंने ओवरऑल यहाँ पे एकदम यानी जनरलाइज वे में लिख दिए हुए हैं, ठीक है। तो इसमें डबल डबल करने की ज़रूरत नहीं है आपको, ठीक है। अगर ये वाले करने हैं तो आप ये वाले कर सकते हो, लेकिन तब आपको ये विंग्स के नाम लिख के आना है, ठीक है। विंग्स के नाम आप एक साइनॉप्सिस फ्लो चार्ट बनाओगे, ठीक है, और साइड में आप विंग्स के नाम लिखोगे और आपको किसको रेफरेंस लेना है, जम्मू SCERT को लेना है, ठीक है, कि उसके थर्टीन विंग्स आते हैं हमारे, ठीक है, और इनका ये ये काम होता है। तो ऐसे तो विंग्स हैं और ज़्यादा हैं, लेकिन आपको थर्टीन इंपॉर्टेंट ये है कर लेने हैं, ठीक है। देन उसके बाद आप जो है वो क्या करोगे कि जो भी हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं ये वाले आप लिख के आओगे, देन इसके जो फंक्शंस हैं, रोल हैं, ये वाले लिख देना, क्योंकि ये यहाँ पे आसान लिखे हुए हैं और वहाँ पे अगर आप करने बैठोगे तो बहुत ज़्यादा आपकी शीट्स बन जाएंगी, ठीक है। तो अब आपके हाथ में है, ठीक है, जो आपको अच्छा लगे वो आप कर लो। सो मिलते हैं अगली वीडियो में जल्दी, ठीक है। दो टॉपिक बचे हुए हैं वो मैं आपको थ्री मार्क्स के हिसाब से करवा दूंगा, ठीक है, और इसी के साथ हमारा हंड्रेड परसेंट सिलेबस हो जाएगा। अब आप पे डिपेंड करता है कि आप कैसे चीज़ों को जो है वो यूटिलाइज़ करते हो, ठीक है, अपॉर्चुनिटी आपके सामने है। सो बाय बाय, ठीक है। और अगर आपको कंटेंट अच्छा लगा हो ना, ठीक है, अगर हमारी मेहनत अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा, ठीक है, और वीडियो को लाइक जरूर करके जाइएगा और कमेंट करना नहीं भूलना है आप लोगों ने। So bye bye and have a good day.